Hello all my dear students, a very good afternoon to all of you. Effect of electric current lecture number two. इससे पहले हमने एक लेक्चर इस पे ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है जिसमें हमने 10 numerical सॉल्व किए हैं। उसके आगे इसको कंटिन्यू करेंगे, बट इस लेक्चर को देखने से पहले लेक्चर नंबर वन को बढ़िया से देखा हुआ होना जरूरी है। इस लेक्चर में भी 15 से 20 numerical करने की कोशिश करेंगे हम, ठीक है ना, और रहा हुआ जो भी पोर्शन बच जाता है वो कंप्लीट कर लेंगे। और इस हमने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था कि भाई जो effect of electric current होता है वो दो पोर्शन में है। पहला heating effect of electric current, दूसरा magnetic effect of electric current. तो heating effect of electric current का माइट भी आज एंड कर देंगे हम, ठीक है, सारी चीजें साथ रही तो आराम से उसका फिनिश कर देंगे। नेक्स्ट लेक्चर से फिर मैग्नेटिक इफेक्ट है, बहुत इंटरेस्टिंग और जो मोस्टली बच्चों को हार्ड लगता है ऐसा टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो हेडिंग लगाओ, origin of heating effect of electric current. क्यों होता है ओरिजिन, क्या ओरिजिन किसका, heating effect of electric current, ठीक है, एच ई ई सी मतलब heating effect of electric current, heating effect of electric current, इसका ओरिजिन क्या होता है। तो ओरिजिन से पहले मैं आपको डेफिनेशन बता दूं बच्चों, देख लो आराम से समझो कि भाई जब आ, वायर में से या कंडक्टर में से या रेजिस्टर में से करंट पास होता है तो उसमें हीट जनरेट होती है। कहां से जनरेट होती है वही तो पढ़ना है। तो ये जो हीट जनरेट होने की वजह से वायर गर्म होता है इसे कहा जाता है heating effect of electric current. क्या कहा जाता है, heating effect of electric current. तो क्या बोलेंगे, when when electric current when electric current is passed through is passed through resistor बोलेंगे, चलो okay, resistor resistor when electric current pass through resistor और वायर भी कह सकते हो और कंडक्टर भी कह सकते हो, ठीक है, it gets heated, वो गर्म हो जाता है, it gets heated called called H E E C. What do you mean by H E E C? Heating effect of electric current. तो उसको क्या बोलेंगे, heating effect of electric current. तो ओरिजिन पढ़ने से पहले हमने क्लियर किया कि heating effect of electric current कहते किसको है। तो किसको कहते हैं, एक रजिस्टर में से अगर आप करंट फ्लो करोगे तो वो गर्म हो जाएगा, उसे क्या कहा जाता है, heating effect of electric current. अब इसका ओरिजिन देखो, ओरिजिन क्या होता है। तो ओरिजिन समझने के लिए हम एक सिंपल इलेक्ट्रिक सर्किट ले लेते हैं। हम क्या करते हैं, एक रजिस्टर ले लेंगे ऐसा रजिस्टर, और हम इसको क्या करेंगे, एक सोर्स ऑफ एनर्जी जिसे हम सेल या बैटरी कहते हैं ऐसे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। इसको रजिस्टर आर कहते हैं, ये पॉजिटिव टर्मिनल होता है, ये निगेटिव टर्मिनल होता है, this is higher potential, this is lower potential, ठीक है। तो इसमें कुछ पॉइंट लिखूंगा बच्चों में, अच्छे से समझ लो। पहला पॉइंट ये लिखूंगा, when व्हेन अगर यहाँ पे सपोज स्विच है, स्विच है, इसको मैंने ऑन कर दिया, क्या कर दिया, ऑन कर दिया। When, uh, switch is on, when switch is on, suppose switch मैंने ऑन कर दिया, then, then current, current flow from, current flow from positive to negative terminal. Current कैसे जाता है, पॉजिटिव टू निगेटिव टर्मिनल। जब आपने स्विच को ऑन किया तो ये जाएगा पॉजिटिव टू निगेटिव, क्या करंट, क्या जाएगा करंट। लेकिन, लेकिन बच्चों अच्छे से समझ लो, लास्ट लेक्चर में हमने देखा था कि करंट भले ही पॉजिटिव टू निगेटिव जाता है, लेकिन it is the electron which flows from negative to positive. Okay, at the same time, at the same time, at the same time, at the same time, current मतलब इलेक्ट्रॉन होते हैं, at the same time electron, electron flow from, electron flow from negative to positive. Electron कैसे फ्लो होते हैं, negative to positive, negative to positive. अब देख लो ये फ्लो हो रहे हैं मतलब मूव हो रहे हैं, मूव हो रहे हैं मतलब काइनेटिक एनर्जी इसके पास। तो number 3, moving electron, moving electron has kinetic energy, moving electron has kinetic energy. अरे भाई अब इलेक्ट्रॉन मूव हो रहा है, इलेक्ट्रॉन का कुछ मास होगा, उसकी कुछ वेलोसिटी होगी, तो उसमें काइनेटिक एनर्जी होगी। क्या होगी, काइनेटिक एनर्जी होगी। अब इस रेजिस्टेंस को अगर मैंने जूम किया तो इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा कुछ इस तरह से, इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा कुछ इस तरह से। अब ये वायर को या ये रेजिस्टेंस को मैंने जूम किया, ठीक है, तो इसको, इसको जूम किया, बहुत ज्यादा जूम किया तो इसका स्ट्रक्चर ऐसे हो जाता है। तो ये जो वायर होता है या कंडक्टर होता है या रजिस्टर होता है, इसमें दो चीजें होती है। एक तो इसमें एटम रहेंगे, एक तो इसमें एटम रहेंगे, या फिर, या फिर, या फिर इसमें क्या होता है बच्चों, कुछ एटम होते हैं। अब ये जो इलेक्ट्रॉन मूव हो रहे हैं, एक्चुअली ये इलेक्ट्रॉन आए कहां से, ये इलेक्ट्रॉन आए इन्हीं एटम से, इन्हीं एटम के वैलेंस शेल से, इनके वैलेंस शेल से इलेक्ट्रॉन बाहर चले गए। किसी एटम के वैलेंस शेल से इलेक्ट्रॉन अगर बाहर चला गया तो उस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। तो ऐसे पॉजिटिवली चार्ज एटम को आयन कहते हैं, और it is also called as kernel. Twelfth में जब जाओगे तो आपको पता लगेगा इसको क्या बोलेंगे बच्चों, कर्नेल। क्या बोलेंगे, कर्नेल, ठीक है ना। तो अब देख लो इसी डायग्राम को यहां पर हम इमेजिन करेंगे तो क्या हो रहा है, यहां से बहुत सारे इलेक्ट्रॉन फ्लो होने की कोशिश कर रहे हैं, इनफाइनाइट, आप इमेजिन भी नहीं कर सकते इतने ज्यादा इलेक्ट्रॉन मूव होंगे, ठीक है ना, फ्रॉम निगेटिव टू पॉजिटिव। देख लो ना, फ्रॉम निगेटिव टू पॉजिटिव। अब जब ये इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं, इनके पास एनर्जी है, कौन सी एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी। तो अब ये जाते जाते क्या करेंगे बच्चों, एक तो ये एटम के साथ कोलाइड हो सकते हैं या फिर कर्नेल के साथ कोलाइड हो सकते हैं। तो हर कोलिजन में क्या करेंगे, ये अपनी काइनेटिक एनर्जी इसको दे देंगे, अपनी काइनेटिक एनर्जी इसको दे देंगे। Moving electron has kinetic energy. Number 4, while moving, while moving electron collide, collide म्हणजे आदळणे, collide with, collide with atoms, और kernel. Do you understand the concept of kernel? Simple बच्चों, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन है ये कहां से आए? एटम के वैलेंस शेल से एक्साइटेड होके वो बाहर चले गए। तो एटम से अगर इलेक्ट्रॉन बाहर चला गया तो निगेटिव चार्ज बाहर गया, तो उस पर कौन सा चार्ज आएगा? पॉजिटिव चार्ज, तो उसको बोलेंगे कर्नेल। क्या बोलेंगे? कर्नेल, ठीक है ना। तो जाते वक्त इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे? एटम से या कर्नेल से कोलाइड होंगे। तो अब अगर, अब अगर ये कोलाइड हो गए इस तरह से, तो इसमें क्या हो जाएगा? ये अपनी काइनेटिक एनर्जी इसको दे देंगे। तो number five, number five, electron gives kinetic energy to kernel, to kernel और एटम, टू कर्नेल और एटम। तो इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे? काइनेटिक एनर्जी दे देंगे किसको? कर्नेल को या एटम को, जिस वजह से क्या हो जाएगा? वो हीट हो जाएगा। ओके, अभी कोलिजन के वजह से एनर्जी ट्रांसफर होगी। Electron gives kinetic energy to the kernel और atom, due to which, due to which, जिस वजह से it gets heated, it gets heated, इस वजह से वो गर्म हो जाएगा और वायर का टेम्परेचर धीरे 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 बढ़ने लगेगा। ठीक है, तो इस तरह से होता है। समझ में आया origin of heating of effect of electric current? Very simple बच्चों, when we switch on the current, flow of, uh, electro current flows from positive to negative, इसका यही मीनिंग होता है। करंट अगर पॉजिटिव से निगेटिव जा रहा है, at the same time electron flows from negative to positive. इसको अदर लैंग्वेज में ऐसे भी बोलेंगे, electron flows from low potential to high potential and current flows from high potential to low potential. Moving electron has kinetic energy, उसकी वेलोसिटी मेजर कर लो, उसको कुछ मास होगा, उसकी एनर्जी होगी one by two M V square. अब ये जाते जाते क्या करेगा, कर्नेल से या एटम से कोलाइड होगा। तो during collision electron transfer kinetic energy to the atom या कर्नेल, कर्नेल या एटम को अपनी काइनेटिक एनर्जी वो दे देगा। तो काइनेटिक एनर्जी देने के वजह से वो हीटअप हो जाएगा और इसी को कहते हैं heating effect of electric current. So this is the best and very simple explanation, explanation of origin of heating effect of electric current. तो heating effect of electric current कहां से ओरिजिनेट हुआ, ठीक है। तो हमने क्या किया बच्चों, लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किया है कि भाई कोई एक इलेक्ट्रिक सर्किट होगा सिंपल, देख लो आराम आराम से, कोई एक सिंपल इलेक्ट्रिक सर्किट होगा, ठीक है, ये पॉजिटिव ये निगेटिव, इसका वोल्टेज होगा V, ये पॉजिटिव ये निगेटिव, पोटेंशियल डिफरेंस V, इसका रेजिस्टेंस होगा R, इसके अंदर से करंट है I, ओके, और कितने टाइम के लिए फ्लो हो रहा है, टी टाइम के लिए। तो सिचुएशन क्या है, पावर, पावर के फॉर्मूले क्या है, power is equal to voltage into current, power is equal to I square R और power is equal to V square by R. ये तीन फॉर्मूले हैं किसके, पावर के। अब इसमें टी एडजस्ट करोगे तो हीट मिल जाएगी, तो heat is equal to V I T, heat is equal to I square R T, heat is equal to V square by R into T, V square by R into T, ठीक है। तो V square by R into T, तो ये जो हीट मिलेगी ये हीट मिलेगी जूल में, किसमें, जूल में। Suppose you want heat in calorie, तो आप क्या करोगे, इसको जे से मैकेनिकल इक्विवेलेंट मतलब 4.18 से डिवाइड करोगे, तो H is equal to V I T divided by 4.18 Calorie. H is equal to I square R T divided by 4.18 calorie. H is equal to I V square V square T divided by 4.18 R, ये भी कैलोरी। तो इस फॉर्मूले को अगर आप 4.18 से डिवाइड कर लोगे तो आपको क्या मिल जाएगा? कैलोरी मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? Calorie. So these are the all the formulas which we have already seen in last lecture and also we have solved all the numerical based on this type of numericals. ठीक है, तो आज हम और एक एक कंसेप्ट देखेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है किलोवाट आवर। क्या? किलोवाट आवर का कंसेप्ट, ठीक है ना। तो किलोवाट आवर क्या होता है ये हम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो देख लो बच्चों, इलेक्ट्रिकल एनर्जी का कमर्शियल unit होता है किलोवाट आवर। लिखो किलोवाट, किलोवाट आवर, इसको ही क्या कहते हैं बच्चों? Unit. Do you know unit? आपका जो इलेक्ट्रिसिटी का बिल आता है तो आपकी मम्मी या पापा क्या बोलते हैं कि बहुत इलेक्ट्रिसिटी का बिल आ गया यार, कितने unit इलेक्ट्रिसिटी इस बार हमने यूज की, तो कितने unit, that is unit. तो एक unit मतलब एक kilowatt hour is equal to one unit होता है। तो किलोवाट आवर unit ये क्या होता है? Commercial unit of electric energy, commercial, commercial unit of, commercial unit of electric energy, electric energy का कमर्शियल unit होता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ठीक है। तो कमर्शियली इसको यूज करते हैं बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू, या फिर जो इलेक्ट्रिसिटी का बिल आता है उसमें किलोवाट आवर यूज होता है, ठीक है। अब वन किलोवाट आवर मतलब कितना जूल होता है देख लो। One kilowatt hour is equal to, kilowatt का वैट करेंगे, किलोवाट का वैट क्या हो जाएगा? Ten to the power three watt, ठीक है। आवर का, आवर का सेकंड करेंगे, 60 मिनट इंटू 60 सेकंड, तो 60 इंटू 60 सेकंड, तो ये ten to the power three watt क्या होता है? जूल पर सेकंड। कुछ याद आया? Power is equal to work upon time होता है, तो वर्क का unit होता है जूल और टाइम का unit होता है सेकंड, जूल पर सेकंड, या इसको ही हम क्या बोलते हैं? वैट। तो वैट के पीछे क्या छुपा हुआ होता है? जूल पर सेकंड। तो 60 इंटू 60 क्या हो जाएगा? 3600 सेकंड। तो सेकंड से सेकंड कैंसल, तो ये एक दो और ये तीन, ये तीन जीरो और ये तीन zero, ten to the power six, यहाँ पर क्या बचा? Three point six into ten to the power six joule, या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हो आप 3.6 मेगा जूल, ठीक है ना, मेगा जूल। ये 6 मतलब क्या होता है? मेगा, ठीक है। तो वन किलोवाट आवर क्या होता है? One kilowatt hour is 3.6 mega joule, 3.6 mega joule, ठीक है। तो अब यहां से वन किलोवाट आवर की डेफिनेशन भी लिख सकते हो आप। वन किलोवाट आवर क्या होता है? If, if one kilowatt rating instrument, one kilowatt rating instrument, instrument is operated, is operated मतलब उसको चालू रखा गया, यूज किया गया, is operated for one hour, one hour, ठीक है ना। पावर रेटिंग क्या होती है बच्चों, आपके बल्ब पे लिखा होता है ना, सात वैट का बल्ब, दस वैट का बल्ब, ऐसे बहुत कुछ बड़ा इंस्ट्रूमेंट है समझो, इलेक्ट्रिक मोटर, पानी की मोटर है, गीजर है, हीटर है, इस तरह का, तो उसका पावर रेटिंग वन किलो वैट होगा। तो वन किलो वैट वाला कोई भी इंस्ट्रूमेंट आप अगर एक घंटे के लिए ऑपरेट करोगे, okay, if one kilowatt rating instrument is operated for one hour, then, then electric energy, electric energy consumed, electric energy consume या utilised, electric energy consume, utilise और, uh, required, consume is called, is called, इसको क्या बोलेंगे, वन किलोवाट आवर। तो वहां पर क्या कहा जाएगा कि भाई इलेक्ट्रिक एनर्जी कितना यूज हुई, वन किलोवाट आवर, और इसको ही हम क्या बोलते हैं, वन unit. क्या बोलते हैं, वन unit. तो कोई भी इंस्ट्रूमेंट जिसकी पावर रेटिंग कितनी है, वन किलोवाट है, उसको अगर एक घंटे के लिए आप ऑपरेट कर रहे हो तो वहां पर कितनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी लगेगी, वन किलोवाट आवर, या इसको बोलेंगे हम वन unit. ठीक है, अब देख लो बच्चों, पावर इज इक्वल टू क्या होता है, वर्क अपॉन टाइम। ठीक है, तो वर्क क्या होगा, power into time, power into time. Power का unit क्या होता है, वैट, ओके, और टाइम का unit क्या होता है, सेकंड। अब वैट के बजाय अगर पावर आपने किलो वैट में ले लिया और सेकंड के बजाय आपने टाइम आवर में ले लिया, तो ये क्या बन गया, किलो वैट आवर। और kilowatt hour is the unit of work, electric work, and electric work is nothing but electric energy, electric energy, ठीक है ना। तो इलेक्ट्रिक एनर्जी का unit क्या आएगा, किलोवाट आवर, समझ रहे हो, किलोवाट आवर। और किलोवाट आवर क्या होता है, one kilowatt hour is electric energy use in one hour by the electric appliance of power rating one kilowatt, ठीक है ना। तो simply one kilowatt power rating वाला इंस्ट्रूमेंट अगर आप एक घंटे के लिए ऑपरेट करते हो या एक घंटे के लिए उसको यूटिलाइज करते हो, तो क्या कहा जाएगा कि वहां पर कितनी इलेक्ट्रिक एनर्जी कंज्यूम हुई, वन किलोवाट आवर, और कितने जूल होते हैं वो, three point six into ten to the power six joule, या इसको ही क्या कहा जाता है, थ्री पॉइंट सिक्स मेगा जूल। अब इसके numerical हम बढ़िया से देखेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हम आ, सीख लेंगे। ओके, सबसे पहले हम जाते हैं कि भाई अगर दो डिसिमिलर बल्ब है सीरीज में कनेक्ट है तो कौन सा बल्ब ब्राइटर रहेगा। ठीक है, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर करते हैं, इंटरेस्ट पॉइंट ऑफ व्यू बहुत इंपॉर्टेंट है। आजकल आईआईटी जेईई में भी ट्वेल्थ में ब्राइटनेस वाले प्रॉब्लम बहुत आ रहे हैं बच्चों, ठीक है ना। तो दो बल्ब ले लेंगे हम, दो बल्ब सीरीज में कनेक्ट करेंगे, ठीक है, दो बल्ब है ऐसे सीरीज में कनेक्ट किया है, ठीक है, इस तरह से सीरीज में कनेक्ट किया है, और इसको हमने एक सप्लाई कनेक्ट किया, ठीक है। तो इसके पहले थोड़ी सी इंफॉर्मेटिव चीजें मैं आपको बता दूं। हम इलेक्ट्रिक सर्किट दो तरह से अरेंज कर सकते हैं। इलेक्ट्रिक सर्किट जो होता है, electric circuit can be arrange by two different way, that is series and parallel, ठीक है। अब ये नाइन्थ में हो चुका है, फिर भी मैं डबल बता दूंगा आपको, देख लो अच्छे से, series and parallel, series and parallel अच्छे से समझो बच्चों, ऑलरेडी हो चुका है। सीरीज मतलब ये ऐसे होता है, एक के आगे दूसरा, इसको बोलेंगे सीरीज, और ये एक उसके नीचे दूसरा, इसको बोलेंगे पैरेलल।
ठीक है। अब सीरीज में जो हम सोर्स कनेक्ट करेंगे वो कुछ इस तरह से कनेक्ट करेंगे, ये पॉजिटिव सप्लाई, ये निगेटिव सप्लाई, बराबर। करंट जाने के लिए एक ही पाथ होगा, एक ही पाथ होगा मतलब सेम करंट पास होगा। यहाँ पे करंट जो रहेगा यहाँ पे वही रहेगा, यहाँ पे वही रहेगा, एक ही पाथ है ना। तो यहाँ पर सीरीज में करंट कैसे होता है, सेम। करंट कैसे होता है, सेम, ठीक है। लेकिन वोल्टेज कैसा होगा, अलग अलग। हमने यहाँ पर वी लगाया, यहाँ पर वोल्टेज अलग होगा V1, यहाँ पर वोल्टेज अलग होगा V2, ठीक है। तो वोल्टेज कैसा होगा, different, current same, voltage different, in which combination, series combination. अब पैरेलल कॉम्बिनेशन में देख लो, अगर हमने यहाँ पर क्या किया, ऐसे सप्लाई लगा दिया, ये प्लस और माइनस। कल भी हम डिस्कस कर रहे थे कि भाई वा-, वायर का कोई मीनिंग नहीं होता, वायर का रेजिस्टेंस निग्लिजिबल होता है, वायर के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप नहीं होता। ये रेजिस्टेंस है R1, ये रेजिस्टेंस है R2, ठीक है। तो अब देख लो बच्चों, वोल्टेज अगर डिफरेंस है तो ये total voltage V is equal to V1 plus V2 लिख सकता हूं मैं यहाँ पर। तो V is equal to क्या लिख सकता हूं, V is equal to nothing but V1 plus V2, ninth में पढ़ा होगा आपने, ठीक है। अब यहाँ पर देखो करंट कैसे जाएगा, पॉजिटिव टू निगेटिव, यहाँ तक आएगा, यहाँ तक आएगा। अब यहाँ पर उसको दो पाथ है बच्चों, दो पाथ है, तो ऊपर कुछ करंट चला जाएगा उसको बोलेंगे I1, नीचे कुछ करंट चला जाएगा उसको बोलेंगे I2। अब आप बोलोगे सर ये करंट सेम होगा या डिफरेंट होगा, तो it depends on, uh, resistor, resistor कैसा है उस पर डिपेंड करता है बच्चों। जिसका रेजिस्टेंस कम होगा उधर ज्यादा करंट जाएगा, ठीक है। तो रेजिस्टेंस हम R1 R2 ले रहे हैं, इसलिए करंट भी क्या हो जाएगा I1 I2। तो ये जो करंट हमने I इंटर किया वो दो जगह डिवाइड हो गया। तो मैं ऐसे लिख सकता हूं, यहाँ पर I डिफरेंट है, हर, अ, रेजिस्टेंस में अलग अलग करंट है, ठीक है, I is different. और क्या लिख सकता हूं मैं, I is equal to I1 plus I2, लेकिन यहाँ पर V कैसे होगा, कांस्टेंट। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में वोल्टेज कैसे होता है, सेम होता है। ये जितना वोल्टेज है उतना वोल्टेज यहाँ पर होगा, उतना ही वोल्टेज यहाँ पर होगा। ये वायर आप कैसे भी कॉम्प्लिकेटेड कर लो, वायर का कोई मीनिंग नहीं होता, ठीक है। So these are the arrangement of series and parallel combination. तो क्या बोल रहा है, दो बल्ब है बच्चों, okay, bulb B1 and bulb B2 are connected in series, are connected in series plus minus. Series में मतलब इनका करंट कैसे रहेगा, सेम रहेगा, दोनों का करंट कैसे रहेगा, सेम। ये आई इसके अंदर भी कैसे जाएगा, आई। सपोज हमने यहाँ पर V वोल्टेज लगा लिया तो इसका वोल्टेज अलग अलग होगा, इसका वोल्टेज होगा V1, इसका वोल्टेज होगा V2, बढ़िया, नो प्रॉब्लम। तो क्या बोल रहा है, which bulb will be the brighter, तो कौन सा बल्ब ब्राइटर रहेगा, तो जिसमें हीट ज्यादा प्रोड्यूस होगी, जिसमें हीट ज्यादा प्रोड्यूस होगी। अब ये बल्ब ब्राइट, ब्राइट मतलब क्या होता है, देखो बच्चों, हम Electric Current भेजेंगे, Electric Current भेजेंगे, Electric Current की वजह से क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन मूव होंगे, इलेक्ट्रॉन मूव होंगे, तो इलेक्ट्रॉन मूव होंगे तो इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी होगी, इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी होगी। मूव होते वक्त इलेक्ट्रॉन कोलाइड होंगे, कोलाइड होंगे, कोलाइड होने से क्या हो जाएगा, electron will give kinetic energy to the kernel. तो कर्नेल को अगर काइनेटिक एनर्जी देंगे या एटम को काइनेटिक एनर्जी देंगे तो वो गर्म होगा, हीटेड हो जाएगा, हीटेड हो जाएगा। हीट होके क्या हो जाएगा, हीट होके वो लाइट इमिट करेगा, हीट होके क्या होगा, लाइट इमिट करेगा, और लाइट इमिट होने से वो चमकने लगेगा।
Okay, it become bright, चमकने लगेगा, emit the light. Current, current की वजह से इलेक्ट्रॉन मूव हो रहा है, इलेक्ट्रॉन मूव हो रहे हैं मतलब उनके पास काइनेटिक एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी से वो कोलाइड होगा कर्नेल या एटम के साथ, कोलिजन से क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन कर्नेल को दे देगा, कर्नेल गर्म होगा, गर्म होकर वो लाइट इमिट करेगा और चमकने लगेगा। ठीक है, इस तरह की प्रोसीजर होती है। तो अब मुझे बताओ हमने क्या किया, यहाँ पर करंट तो सेम किया, करंट सेम फ्लो हो रहा है, मतलब हर दोनों में से, दोनों में से अगर यहाँ से 10 इलेक्ट्रॉन पास हो रहे हैं तो यहाँ से भी 10 इलेक्ट्रॉन पास होंगे। अब जो होशियार बच्चे वो बोल रहे होंगे सर इलेक्ट्रॉन तो ऐसे पास होते हैं, ऐसे ले ले भाई, मैं लॉजिक पढ़ा रहा हूँ, करंट ऐसे जा रहा है लेकिन इलेक्ट्रॉन ऐसे आएँगे, चलो ऐसे ले लेंगे, आप फिर से कंफ्यूज ना हो इसलिए बता रहा था मैं। करंट ऐसे जा रहा है तो इलेक्ट्रॉन ऐसे आ रहे हैं, तो 10 इलेक्ट्रॉन ऐसे इधर आ रहे हैं, ठीक है, ठीक है, तो दोनों में इलेक्ट्रॉन कैसे हैं, सेम है। अब इलेक्ट्रॉन तो सेम है, इलेक्ट्रॉन के इससे डिसाइड नहीं कर सकते। अब क्या बचा, अब बचा टाइम, दोनों को टाइम सेम मिलेगा फ्लो होने के लिए, ठीक है। अब क्या बचा, अब देख लो बच्चों, जहाँ पर कोलिजन ज्यादा होंगे, जहाँ पर कोलिजन ज्यादा होंगे वहाँ पर हीट ज्यादा होगी। क्यों होगी, देख, देख लो, अब ये 10 इलेक्ट्रॉन है, बल्ब बी टू में क्या हो रहा है, 7 इलेक्ट्रॉन का कोलिजन हो रहा है, ओके, और बल्ब बी वन में क्या हो रहा है, सिर्फ 3 इलेक्ट्रॉन का कोलिजन हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर 3 इलेक्ट्रॉन का कोलिजन हो रहा है, मतलब 3 इलेक्ट्रॉन की वजह से हीट जनरेट होगी, और यहाँ पर 7 इलेक्ट्रॉन कोलाइड हो रहे हैं, मतलब 7 इलेक्ट्रॉन की हीट जनरेट होगी, तो ये बल्ब ब्राइटर रहेगा। अब मुझे बताओ 7 इलेक्ट्रॉन कोलाइड होने के लिए ज्यादा कर्नेल चाहिए, ज्यादा कर्नेल चाहिए मतलब इसका रेजिस्टेंस ज्यादा चाहिए। If R2 is greater than R1, समझो, समझो R2 is greater than R1, इसका रेजिस्टेंस ज्यादा, कोलिजन ज्यादा, ज्यादा हीट जनरेट होगी, इट विल बी ब्राइटर। या फिर आपको पता होगा H is equal to I square R T, बराबर heat is equal to I square R T। तो यहाँ पर करंट कैसा है, सेम है, टाइम कैसा है, सेम है, H is directly proportional to R। तो जिस बल्ब का, bulb having, bulb having greater resistance, किसी का भी मान सकते हो, bulb having resistance more will be more brighter, will be more brighter, ठीक है। तो जिसका रेजिस्टेंस ज्यादा होगा वो बल्ब ज्यादा ब्राइटर रहेगा, समझ गए आप, ठीक है, ज्यादा ब्राइटर रहेगा। रेजिस्टेंस ज्यादा होने से क्या हो जाएगा, ज्यादा कोलिजन होंगे, जितने ज्यादा कोलिजन होंगे उतनी ज्यादा हीट जनरेट होगी, जितनी ज्यादा हीट जनरेट होगी उतनी ज्यादा लाइट इमिट करेगी, जितनी ज्यादा लाइट इमिट करेगी उतना ज्यादा वो ब्राइट होगा। ओके, सिंपल सा लॉजिक है। तो जिसका रेजिस्टेंस ज्यादा वो ज्यादा ब्राइट दिखेगा, समझ गए आप, ठीक है। चलो अब इसके बाद आ, हमें क्या करना है, डोमेस्टिक अप्लायंस। डोमेस्टिक अप्लायंस मतलब घरगुती उपकरण। ओके, डोमेस्टिक अप्लायंस बताने हैं आ, जो कि heating effect of electric current पे वर्क करते हैं। डोमेस्टिक अप्लायंसेस मतलब आप डेली रूटीन, अपने डेली लाइफ में जो यूज करते हैं घर में, डोमेस्टिक अप्लायंस, डोमेस्टिक अपला A double P L I A L I A N C E appliances, okay, उपकरण, domestic appliances work on the heating effect of electric current, heating effect of electric current पे वर्क करने वाले domestic appliance which work on heating effect of electric current. तो पहला है इलेक्ट्रिक हीटर, आजकल यूज नहीं करते बिकॉज <laughs> बिल ज्यादा आता है ना बच्चों। Electric heater, electric heater, heater तो पता होगा ना आपको, electric heater, electric energy is converted into heat energy. Okay, सेकंड वन है Electric Iron, इनकी वर्किंग देखेंगे बच्चों हम। Electric Iron, इस्त्री, Electric Iron, ठीक है, ये भी heating effect of electric current पे यूज करती है। इलेक्ट्रिक हीटर क्या करता है, हीट से पानी गर्म करता है, current is converted into heat, heat से पानी गर्म होता है। Electric Iron क्या होता है, current is converted into heat और उससे हम कपड़े इस्त्री करते हैं, ठीक है। थर्ड वन बच्चों, इसके बाद electric oven, electric oven, oven होता है जिसमें खाना पकाया जाता है, इलेक्ट्रिक ओवन मशीन होती है जो इलेक्ट्रिसिटी पे वर्क करती है, ओवन। उसके बाद फोर्थ वन, फोर्थ वन है इलेक्ट्रिक टोस्टर, ये हम नहीं यूज करते, हम तो भाकरी खाते हैं ना बच्चों, ओके। इलेक्ट्रिक टोस्टर ये बड़े बड़े लोगों के काम है बच्चों। इलेक्ट्रिक टोस्टर, टोस्टर होता है ना जिससे टोस्ट, सैंडविच वगैरह बनाया जाता है, ठीक है। उसके बाद fifth one electric kettle, okay, electric kettle, ठीक है, इलेक्ट्रिक केटल, ठीक है, केटली वगैरह इसमें होती है, ठीक है ना, इलेक्ट्रिक केटल। उसके बाद सिक्स वन होता है बच्चों इलेक्ट्रिक गीजर, गीजर तो पता होगा ना आपको, जिससे पानी गर्म किया जाता है, it is used in bathroom में यूज करते हैं, इलेक्ट्रिक गीजर बिठाया जाता है, ठीक है। उसके बाद फाइनली इलेक्ट्रिक गीजर और Fuse, Fuse, Fuse की भी वर्किंग आज के ही लेक्चर में डिटेल में बताऊंगा मैं। तो ये सारे इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस है जो घर में यूज होते हैं, ओके। तो some other appliances in which, other appliances, कुछ अदर अप्लायंसेस बता दूं मैं आपको, कुछ और भी अप्लायंसेस होते हैं जिसमें हम heating effect of electric current use करते हैं, वो कौन कौन से देख लो बच्चों, अच्छे से समझो। अदर अप्लायंसेस, Electric bulb में हम हीटिंग इफेक्ट यूज करते हैं, Electric bulb में, ठीक है, बताऊंगा उसकी भी वर्किंग है, अभी है ये इसी लेक्चर में है। Electric bulb में क्या यूज होता है, heating effect of electric current, कैसे बताऊंगा, वेट नो प्रॉब्लम। उसके बाद इलेक्ट्रिक फर्नास, इलेक्ट्रिक फर्नास मतलब भट्टी, इलेक्ट्रिक फर्नास, ठीक है ना, भट्टी होती है जिसमें बहुत ज्यादा टेम्परेचर अगर आपको बनाना है तो इलेक्ट्रिसिटी से आप बना सकते हो। उसके बाद थर्ड वन होता है इन इंडस्ट्री सोल्डरिंग, सोल्डर करना, सोल्डरिंग, ओके, सोल्डरिंग, सोल्डरिंग या फिर वेल्डिंग, वेल्डिंग मेटल, दो मेटल एक दूसरे से जोड़ देना, ठीक है ना, welding, soldering, cutting, drilling, cut करना, ओके, कटिंग, उसके बाद ड्रिलिंग, ये सारी चीजों में heating effect of electric current use होता है, ठीक है। उसके बाद in surgery, in surgery suppose कहीं पर आप सर्जरी कर रहे हो तो आपको कुछ टिश्यू कट करनी है, जैसे कैंसर का ऑपरेशन चल रहा है, आपको वो जो कैंसर की नॉट होती है, जो गांठ बनी होती है, वो कट करना है, तो प्लेटिनम का वायर गर्म करके उससे कट किया जाता है, ठीक है ना। तो in surgery for cutting tissues, in surgery, surgery कर रहे हो आप कोई, in surgery for cutting, for cutting मतलब कट करना, in surgery for cutting tissues, कुछ एक्स्ट्रा टिश्यूज है या कुछ पार्ट आपको कट करना है by using heated platinum wire, heated platinum wire. तो प्लेटिनम वायर को कैसे हीट करोगे, by passing the electric current. तो इस तरह से क्या होता है, heating effect of electric current का यूज होता है, ठीक है। तो ये था डोमेस्टिक अप्लायंसेस एंड ये है other appliances in which heating effect of electric current is use. Clear बच्चों? तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, heating effect of electric current अलग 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 जगह पे यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब पढ़ेंगे heating effect of electric current का यूज Heating effect of electric current, use of, use of heating effect of electric current in, in, in number one, number one पहला electric bulb. बहुत इंटरेस्टिंग है बच्चों, किसमें? Electric bulb में। Electric bulb में heating effect of electric current कैसे यूज होता है। तो Electric bulb क्या होता है, जो हमें लाइट देता है उसे क्या कहते हैं? Electric bulb. अब ये जो बल्ब होता है ना बच्चों, Electric bulb, Electric bulb की मैं डायग्राम बना दूं, रफ डायग्राम बनाऊंगा, ज्यादा कुछ सीरियस मत लेना ड्राइंग को। इस तरह से एक कैप होती है बच्चों, मेटालिक कैप, ठीक है। अब इसको क्या होता है, इस कैप को यहां से ऐसे ऐसे ये ऐसे, और यहाँ पर एक ग्लास कवर होता है ऐसे, बरोबर है, ऐसा बल्ब होता है ये। अब इसके बाद ये जो होता है ये मेटालिक कैप होती है जिसको हम होल्डर में फिक्स करते हैं, बराबर, ये होल्डर में फिक्स करते हैं। अब इसके अंदर क्या होता है, ये क्या है, स्क्रू कैप बोलेंगे इसको, हम क्या बोलेंगे, स्क्रू कैप। अच्छे से समझो बच्चों, स्क्रू कैप जिसको हम होल्डर में फिक्स करते हैं। अब इसके बाद क्या होता है, एक ग्लास का सपोर्ट होता है, ठीक है, यहाँ पर ऐसे कुछ, ऐसे कुछ ग्लास का एक सपोर्ट होता है, ठीक है, थोड़ा जूम करके बना दूंगा मैं, इसको बोलेंगे ग्लास सपोर्ट, कांच का होता है ना बच्चों, ये, ये ग्लास सपोर्ट होता है, ठीक है, ग्लास का सपोर्ट होता है। अब इस ग्लास के सपोर्ट में एक कॉइल होती है बच्चों, ठीक है ना, सोलेनॉइड कॉइल जिसको कहा जाता है। अभी सोलेनॉइड घबराना मत, ये सोलेनॉइड, ओके, ये इसको बोलेंगे सोलेनॉइड कॉइल। क्या बोलेंगे? Solenoid coil, solenoid coil. अब इसका मैं डिटेल बताऊंगा, don't worry, solenoid coil, ठीक है। अब ये, ये जो होता है, ये स्पेस, ये पूरा वैक्यूम होता है, वैक्यूम होता है, या फिर कई बार अगर आपने बल्ब फोड़ा या ट्यूबलाइट फोड़ी तो उसमें से कुछ गैस इमिट होता है। वो गैस दो हो सकते हैं, एक तो नाइट्रोजन होगा, नाइट्रोजन होगा या फिर ऑर्गन होगा। अब नाइट्रोजन या ऑर्गन ही क्यों यूज करते हैं? Because ये इनर्ट गैसेस है बच्चों, इनर्ट गैसेस से टेम्परेचर कितना भी ज्यादा हो जाए यहाँ पर कोई रिएक्शन होने नहीं देंगे, ठीक है। तो इस तरह से अरेंजमेंट होगी। तो सबसे पहले सोलेनॉइड समझते हैं बच्चों, क्या होता है देख लो। अगर वायर को आपने ऐसे गुंडाल लिया, कोई रॉकेट साइंस नहीं होता, वायर को अगर आपने ऐसे गुंडाल लिया तो this type of arrangement is called as solenoid. इसको क्या बोलेंगे? सोलेनॉइड। सिंपल, टेंशन नहीं लेने का। वायर को ऐसे अगर कॉइल कर दिया तो उसको क्या बोलेंगे? सोलेनॉइड। अब ये कॉइल्ड अगर आपने ऐसे राउंड कर दिया, अगर ऐसे राउंड कर दिया, ट्वेल्थ में पढ़ोगे आप, तो इसको बोलेंगे टोरॉइड। इसको क्या बोलेंगे? टोरॉइड। ट्वेल्थ में आएगा आपको ये, तो ये बहुत बहुत जगह आ जाएगा। इसको सोलेनॉइड, इसको टोरॉइड, कोई रॉकेट साइंस नहीं, ओके, सिंपल। तो इस तरह की एक कॉइल्ड वायर होती है और उसको सोलेनॉइड कॉइल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Solenoid coil. तो अब Electric bulb क्या होता है? Electric bulb में एक फिलामेंट होता है, ये जो है ना टंगस्टन सोलेनॉइड कॉइल, इसको फिलामेंट कहते हैं। क्या होता है? फिलामेंट होता है। क्या होता है? फिलामेंट। फिलामेंट मतलब बारीक वायर, धागा, ओके। फिलामेंट होता है मेटल का, कौन से मेटल का? टंगस्टन, ओके। फिलामेंट होता है मेटल का, कौन से मेटल का? टंगस्टन का। किसका? टंगस्टन का। अब टंगस्टन ही क्यों यूज होता है देख लो, because उसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है बहुत ज्यादा होता है। टंगस्टन जो होता है, फिलामेंट ऑफ टंगस्टन, तो टंगस्टन का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है, टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज्यादा होता है। बहुत ज्यादा कितना होता है? 3410 डिग्री सेल्सियस, 3410 डिग्री सेल्सियस। अब ये अलग-अलग बुक में अलग-अलग आ जाएगा, ठीक है। तो आप बोर्ड के हिसाब से जाओ, 3410 डिग्री सेल्सियस इतना मेल्टिंग पॉइंट होता है। मेल्टिंग पॉइंट मतलब वितल बिंदु, मतलब क्या, जो जिस भी टेम्परेचर पे सॉलिड का लिक्विड बन जाता है, तो इतने टेम्परेचर होने तक वो पिघलेगा क्या? नहीं, okay, high melting point, okay. When electric current is pass through the filament it becomes hot.
अब अगर हमने क्या किया, Electric current पास किया, Electric current पास किया तो क्या हो जाएगा, फिलामेंट गर्म होगा, फिलामेंट गर्म होगा, filament heated, filament heated and its temperature increases, और उसका टेम्परेचर क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। अब इसका रेजिस्टेंस भी ज्यादा होता है, टेम्परेचर इंक्रीजेस। अब टेम्परेचर इंक्रीज होने लगेगा तो उसमें हीट जनरेट होने लगेगी और वो चमकने लगेगा। Temperature increase, it becomes hot, it becomes hot, वो गर्म हो जाएगा, it becomes hot and emit light, and emit, emit light, गर्म हो जाएगा और गर्म होने पे क्या करेगा, लाइट इमिट करेगा। जैसे कि आप लोखंड के सलिए को गर्म करो, गर्म करने के बाद वो पीला पड़ जाता है, लाइट इमिट करता है, ठीक है ना। It becomes hot and emit the light, ठीक है ना। अब ये जो बल्ब होता है, bulb is filled with, bulb is filled with, filled with nitrogen और आर्गन गैस, नाइट्रोजन और argon gas which are inert, जो कि इनर्ट है, नॉन रिएक्टिव है, which are inert. अब ये इनर्ट होने की वजह से ये कोई रिएक्शन नहीं होने देंगे यहाँ पे, रिडक्शन, ऑक्सीडेशन या कोई और रिएक्शन यहाँ पर नहीं होने देंगे। ये जो एटमॉस्फेयर होगा ये सारा इनर्ट रहेगा। कैसे रहेगा, इनर्ट रहेगा, केमिकली इनएक्टिव रहेगा, टू प्रिवेंट ऑक्सीडेशन या prolonged, uh, their life, okay, life बढ़ाने के लिए, okay, gas which are inert and, and avoid, avoid any chemical activity, any chemical activity मतलब किसी तरह की केमिकल रिएक्शन वो होने नहीं देंगे, एक्टिविटी, केमिकल एक्टिविटी। और इसकी वजह से क्या होगी, लाइफ जो होती है, life of bulb increases, life of bulb increases. समझ रहे हो, बहुत सिंपल है बच्चों। So this is all about electric bulb. Electric bulb में heating effect of electric current कैसे यूज हो रहा है, देखो जब भी हम इसमें से करंट पास करेंगे, जब इसमें से करंट जाएगा तो करंट जाने के बाद ये कॉइल में से करंट जाएगा, इसकी रेजिस्टिविटी भी ज्यादा होती है, रेजिस्टिविटी ज्यादा होने के कारण इसमें करंट फ्लो होगा, बहुत हीट जनरेट होगी, हीट जनरेट होने से इसका टेम्परेचर बढ़ेगा। अब मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा क्यों रखा गया, अगर टेम्परेचर बहुत लिमिट से के ज्यादा बढ़ गया तो ये पिघल जाएगा ना, तो ये करंट का टेम्परेचर बढ़ जाने से, करंट के वजह से टेम्परेचर बढ़ जाने से ये पिघलना नहीं चाहिए, इसलिए इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज्यादा है, मतलब इसको हाई टेम्परेचर पे हम मेंटेन कर सकते हैं। तो इसको बार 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 करंट फ्लो करने से वो गर्म होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा, और फाइनली क्या होगा, इतना गर्म हो जाएगा कि वो लाइट इमिट करने लगेगा। अब इतना ज्यादा टेम्परेचर पे यहाँ पर केमिकल चेंजेस हो सकते हैं, वो केमिकल चेंजेस ना हो इसलिए यहाँ पर कई बार वैक्यूम होता है, मतलब रिएक्शन के लिए कुछ भी नहीं होगा, या फिर कई बार क्या होता है यहाँ पर नाइट्रोजन और आर्गन गैस भरा जाता है जो कि नॉन रिएक्टिव होता है, किसी तरह की रिएक्शन नहीं होने देगा, ठीक है। तो इस तरह से Electric Bulb में क्या यूज होता है, heating effect of electric current, heating effect of electric current, ठीक है। अब इसके बाद बच्चों हम देखेंगे Iron में कैसे यूज होता है heating effect of electric current. आपको हॉट्स में दिया गया है, हॉट्स का क्वेश्चन है, explain the application of heating effect of electric current in electric iron. बहुत इंटरेस्टिंग है बच्चों, Electric iron, electric iron. अब Electric iron में एक स्पेशल टाइप का मटेरियल यूज होता है जिसे mica कहते हैं। क्या कहते हैं, mica. अब mica की स्पेशलिटी क्या है देख लो बच्चों। Mica की स्पेशलिटी ये है, it is a good conductor of heat, Good conductor of heat, मतलब ये हीट तो कंडक्ट करता है लेकिन, लेकिन, लेकिन mica एक प्लास्टिक एक मटेरियल होता है, bad conductor of electricity, bad conductor, bad conductor of electricity, electricity. आजकल बहुत फैशनेबल Electric Iron आते हैं बच्चों, अपने फिलिप्स की Iron देखिए पूरी प्लास्टिक की दिखती है ऊपर से, मतलब पूरी तरह से वो प्लास्टिक का उस पर कवर होता है। तो वो प्लास्टिक क्या होता है, mica, that material is mica. तो mica की स्पेशलिटी क्या है, इसमें से हीट तो कंडक्ट हो सकती है लेकिन इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं हो सकती। तो Electric Iron में क्या किया जाता है, एक हाई रेजिस्टेंस कॉइल, अब हाई रेजिस्टेंस क्यों, ताकि ज्यादा हीट जनरेट हो। एक हाई रेजिस्टेंस कॉइल, कॉइल मतलब वायर को गुंडाल लेना इसे, high resistance coil, high resistance coil is maintain, high resistance coil is maintain between mica sheet, high resistance coil is maintain, कई लोग mica मीका कुछ भी बोल देते हैं बच्चों। High resistance coil is maintained in mica sheet. Why mica sheet? Because mica sheets are, uh, such a sheet which carry heat but do not carry the electricity. Okay, अब इलेक्ट्रिसिटी भी कैरी करते तो शॉक लग सकता ना इस्त्री को हाथ लगाने से। तो high resistance coil is maintain between mica sheet, mica sheet के अंदर हाई रेजिस्टेंस कॉइल आपको मेंटेन करना है, ठीक है। अब ये जो ब्लॉक है, this block, this block is provided, provided with plastic handle. क्यों प्लास्टिक हैंडल? ताकि इलेक्ट्रिक शॉक ना लगे जो यूज कर रहा है उसको, ऐसे प्रेस कर रहा है, प्लास्टिक हैंडल। और प्लास्टिक में से हीट भी जनरेट नहीं हो, हीट भी पास नहीं होती और कर इलेक्ट्रिसिटी भी पास नहीं होती। अगर mica का ही हैंडल यूज करते तो गर्म हो जाता ना, तो उसको गर्म पकड़ के आप कैसे इस्त्री करते, समझ रहे हो ना। तो इस तरह से ये जो ब्लॉक होता है उसको प्लास्टिक का हैंडल दिया जाता है। तो mica की प्रॉपर्टी क्या होती है, it is good conductor of heat but bad conductor of, uh, electricity, bad conductor of electricity. Okay, when electric current is pass, when current is pass, current is pass, coil gets heated, coil gets heated, coil गर्म हो जाएगी। अब जो कॉइल है, कॉइल के सराउंडिंग में कौन सा मटेरियल है, mica, and heat is, and heat is conducted, conducted by mica and use for, and used for pressing the cloth, press करना। ओके, अब स्पेलिंग देख लेना है रामा, प्रेसिंग द क्लॉथ, कपड़ों को प्रेस करने के लिए उस हीट का यूज होगा। लेकिन mica में से इलेक्ट्रिसिटी पास होगी क्या? नहीं, तो इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होगी, मतलब आपको क्या हो जाएगा, बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होने से it protect you from shocking, protection for from getting electric shock, protection from getting electric shock, तो आपको इलेक्ट्रिक शॉक नहीं लगेगा।
ठीक है, उसको टच भी हो गया तो इलेक्ट्रिक शॉक नहीं लगेगा। और गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी से हीट ट्रांसफर होगी और इसी हीट की मदद से हम क्या कर सकते हैं, कपड़ों को प्रेस कर सकते हैं। तो इस तरह से वर्किंग होता है किसका, Electric iron का। तो Electric iron क्या होता है, Electric iron एक हाई रेजिस्टेंस कॉइल होती है। रेजिस्टेंस क्यों हाई होता है, बिकॉज रेजिस्टेंस अगर हाई होगा तो नंबर ऑफ कोलिजन ज्यादा होंगे, ज्यादा हीट जनरेट होगी या जल्दी हीट जनरेट होगी। और क्या किया जाता है, ऐसे ब्लॉक को, अ, प्लास्टिक हैंडल प्रोवाइड किया जाता है। अब जब करंट पास करोगे तो बहुत सारी हीट जनरेट होगी, mica गर्म हो जाएगा और वो गर्म का आप यूज करके कपड़े प्रेस कर सकते हो। और mica में से Electric current पास नहीं होता, इसलिए आपको इलेक्ट्रिक शॉक से, अ, प्रोटेक्शन मिलेगा, लेकिन हीट पास होती है इसलिए हम उस हीट को यूटिलाइज कर सकते हैं। ठीक है, अब इसके बाद बच्चों, अ, अगर आपने इलेक्ट्रिसिटी बिल देखा, आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल, ओके, अ, आपने पूरे साल का इलेक्ट्रिसिटी बिल ऑब्जर्व किया, इलेक्ट्रिसिटी बिल, इलेक्ट्रिसिटी बिल तीनों, अ, ऋतु मतलब तीनों टाइप के मौसम का ऑब्जर्व किया, समर, समर, विंटर और रेनी सीजन, ठीक है ना। समर मतलब धूपकाला, उन्हाळा, हिवाळा, पावसाळा, ठीक है ना। तो समर में क्या होगा बच्चों, इलेक्ट्रिक अप्लायंस ज्यादा यूज होंगे, इलेक्ट्रिक अप्लायंस ज्यादा यूज होंगे। क्यों ज्यादा यूज होंगे? बिकॉज टेम्परेचर ज्यादा रहता है, टेम्परेचर ज्यादा रहता है। इस टेम्परेचर में हम कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, एसी का यूज ज्यादा होगा, फैन का यूज ज्यादा होगा जिसकी पावर रेटिंग ज्यादा होती है, एसी का यूज ज्यादा, फैन का यूज ज्यादा, या फिर जो कूलर होता है कूलर का यूज ज्यादा होता है, ठीक है। तो इस तरह के यूज ज्यादा होते हैं और दिन भर रात भर ये सारी, अ, इक्विपमेंट चलते रहते हैं। तो समर का जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है वो बहुत ज्यादा होगा। अब विंटर का इसके कंपैरिजन में कम होगा, रेनी सीजन और विंटर का, अ, कंपैरेटिवली सेम रहेगा, ओके, थोड़ा बहुत कम ज्यादा होगा डिपेंडिंग अपॉन यूज। लेकिन समर का जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है वो बहुत ज्यादा होता है। क्यों? बिकॉज हम समर में बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस यूज करते हैं, जिस वजह से समर में जो होता है electric bill, इलेक्ट्रिसिटी बिल बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। अब इसके बाद देख लो बच्चों, अ, जो केबल होता है इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई में, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में, स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड जो होता है, state electricity board, state electricity board तीन तरह के वायर यूज करता है। स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड तीन तरह के वायर यूज करता है, ओके। वो तीन वायर कौन कौन से होते हैं देख लो, तीन वायर कौन कौन से होते हैं। एक वायर होता है उसमें का जिसे फेज कहते हैं, वायर नंबर वन, इसको क्या कहेंगे, फेज, जिसमें से करंट फ्लो होता है, फेज, ठीक है ना। एक वायर जो होता है इसको क्या कहते हैं, फेज, या फेज को कई बार क्या कहा जाता है, लाइव वायर, जिंदा है उसमें से करंट जाएगा, ठीक है, इसको हाथ लगाओगे तो शॉक लगेगा। और जो सेकंड वायर होता है, सेकंड वायर इसको कहते हैं, अ, न्यूट्रल वायर, क्या कहते हैं, न्यूट्रल वायर। और जो थर्ड वायर होता है, ब्लू वायर को पॉजिटिव टर्मिनल, न्यूट्रल वायर को निगेटिव भी कंसीडर कर सकते हो, ओके। और थर्ड वाला वायर जो होता है जिसे अर्थिंग कहते हैं, क्या कहते हैं, अर्थिंग, ठीक है। तो स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में तीन वायर होते हैं, Phase wire, neutral wire, earthing wire. तो इंडिया में फेज और न्यूट्रल वायर के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है, that potential difference is 220 volt. In India the potential difference between phase wire and neutral wire is 220 volt. कितना होता है? 220 वोल्ट। अब जो Fuse कनेक्ट करते हैं, Fuse, ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है आपके लिए। Fuse हमेशा किस वायर को कनेक्ट करते हैं? जिसमें से करंट फ्लो होता है। तो करंट किसमें से जाता है? फेज वायर में से। किसमें से? फेज वायर में से या लिव वायर में से, लाइव वायर में से। तो Fuse हमेशा कहाँ कनेक्ट होती है? Fuse is connected to, fuse is connected to live wire और फेज वायर, ठीक है ना, या मेन सप्लाई, ठीक है। अ, उसके बाद what does the electricity meter measures? तो इलेक्ट्रिसिटी मेजर्स क्या मेजर करता है? Electric energy use, electric energy use. जो मीटर होता है ना, हमारा मीटर घर में लगाया हुआ मीटर होता है ना, जिसमें इलेक्ट्रिसिटी का बिल आता है, तो electric energy is measured by, measured by electric meter. Electric meter जो हमारे घर में लगाया हुआ है वो क्या मेजर करता है? इलेक्ट्रिक एनर्जी। और किसमें मेजर करता है? किलोवाट आवर में। और एक किलोवाट आवर बरोबर होता है 3.6 point six into ten to the power six joule, या इसको ही हम प्यार से बोल देते हैं वन unit. कितने unit इलेक्ट्रिसिटी हमने यूज की, तो ये क्या होता है? वन unit, ठीक है। Is electric potential difference across each appliance is same. अब देख लो बच्चों, जो हम डोमेस्टिक होम अप्लायंस होता है उसके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन हम हासिल करेंगे। देख लो, जो डोमेस्टिक, अब हमारे पास दो तरह, दो तरह के कनेक्शन है, एक सीरीज कनेक्शन, एक पैरेलल कनेक्शन। तो डोमेस्टिक जो अप्लायंसेस होते हैं, डोमेस्टिक अप्लायंसेस, डोमेस्टिक अप्लायंसेस मतलब घर में डोमेस्टिक अप्लायंसेस मतलब टीवी, फैन, कूलर, ये सारी चीजें, इनका कनेक्शन कैसे होता है? पैरेलली कनेक्टेड, पैरेलल कनेक्शन होता है। ये सारे कैसे कनेक्टेड होते हैं? पैरेलली कनेक्ट होते हैं, सीरीज नहीं, पैरेलली कनेक्ट होते हैं। अब इसका एडवांटेज क्या होगा? पैरेलल कनेक्शन में वोल्टेज कैसे होता है? सेम होता है। तो all will have, all will have same potential difference, सारों का पोटेंशियल डिफरेंस कैसे हो जाएगा? सेम हो जाएगा, ठीक है। अब इसका एक फायदा ये होता है बच्चों, सपोज हमने क्या किया, सारे इंस्ट्रूमेंट हमने पैरेलली कनेक्ट किए, ठीक है, पैरेलली कनेक्ट किए। सपोज हमने क्या किया, यहाँ पर बल्ब कनेक्ट किया, यहाँ पर एक फैन है हमारा, ठीक है, और यहाँ पर मैंने सपोज टीवी कनेक्ट किया, ये मेरा टीवी है, ये फैन है और ये बल्ब है। तो ऐसा हमारा होम अप्लायंस का सर्किट अरेंजमेंट होता है, डोमेस्टिक होम अप्लायंस। और इस पे हम सारी चीजें ये मीटर को कनेक्ट करते हैं, जिसको सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कहा जाता है, ठीक है। तो इस तरह से इसको हम इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करते हैं। तो ये इलेक्ट्रिसिटी जाएगी, करंट आए जाएगा, तो जिसको जितना लगेगा वो उतना ले लेगा। फैन को जितना लगता है उतना करंट ले लेगा, आए करंट थ्रू फैन। बल्ब को जितना चाहिए वो उतना ले लेगा, करंट थ्रू बल्ब। टीवी को जितना चाहिए वो करंट थ्रू टीवी उतना ले लेगा, वो ऐसे करंट जाएगा, फ्लो होके वापस आ जाएगा, ठीक है। तो ये इसका अगर वोल्टेज V है, मतलब 220 वोल्ट है, तो टीवी के अक्रॉस भी कितना होगा? 220 वोल्ट होगा, बिकॉज पैरेलल में कैसे होता है, वोल्टेज सेम होता है, ठीक है, मगर करंट कैसे क्या होगा, अलग अलग होगा। अब पैरेलल कॉम्बिनेशन का फायदा ये होता है, सपोज किसी वजह से क्या हो गया, आपका फैन डैमेज हो गया, फैन डैमेज होगा, चल नहीं रहा, कुछ कनेक्शन टूट गया, कुछ हो गया, तो सिर्फ फैन बंद होगा ना, सिर्फ फैन बंद होगा, बल्ब को इलेक्ट्रिसिटी मिलती रहेगी, टीवी को भी इलेक्ट्रिसिटी मिल, मिलती रहेगी। अब इंस्टेड ऑफ पैरेलल सपोज ये सीरीज कनेक्टेड होते, ये बल्ब, ये टीवी और उसके बाद और क्या था बच्चों, ये फैन, ये तीनों कनेक्टेड होते इस तरह से, ठीक है, इस तरह से इसको हमने ये पॉजिटिव निगेटिव सप्लाई कनेक्ट किया, ये हमारा बल्ब होता, ये हमारी टीवी होती या फैन होता, फैन होता और ये टीवी होती, ठीक है। तो ये क्या था हमारा बल्ब, टीवी और ये फैन। तो फैन अगर खराब हो गया तो ये बंद हो जाएगा, फैन बंद रहेगा, बाकी सी-, चा-, सारी चीजें तो चालू रहेंगी ना। लेकिन सपोज यहाँ पर अगर फैन खराब होता या बल्ब खराब होता या फैन खराब होता, तो फैन खराब हो गया तो ये सप्लाई बंद, सप्लाई बंद, तो सप्लाई बंद तो टीवी भी बंद हो जाती, बल्ब भी बंद हो जाता। लेकिन हमारे घर में ऐसा होता है क्या? नहीं, एक बल्ब खराब हुआ तो वही बंद होगा ना, बाकी सारी चीजें तो चालू रहेंगी, बिकॉज वो कैसे कॉम्बिनेशन होता है, पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो ये एडवांटेज होता है किसका, पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन के दो फायदे होते हैं। पहला फायदा ये होता है बच्चों कि पैरेलल कॉम्बिनेशन में, अ, वोल्टेज कैसा रहेगा, सेम रहेगा। Domestic appliance is a parallel combination, सब सारों का वोल्टेज कैसे होता है, सेम। और दूसरा फायदा ये होगा कि कोई एक, अ, इंस्ट्रूमेंट या कोई एक बल्ब, फैन या कुछ खराब हो गया तो उतना ही बंद रहेगा, बाकी की चीजें बंद रहेगी क्या, नहीं। तो ये domestic home appliance parallel connection के फायदे होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये सारी चीजें होती है। तो इस तरह से डोमेस्टिक होम अप्लायंस का कनेक्शन कैसे होता है, पैरेलली होता है, ठीक है। अब उसके बाद देखेंगे बच्चों, explain the term short circuit. Short circuit की टर्म explain करके बताता हूं मैं आपको, ठीक है। शॉर्ट सर्किट, शॉर्ट सर्किट पहले इसका कंसेप्ट बता दूंगा, उसके बाद आराम से आपको नोट्स लिख के मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो देख लो, हमारे पास तीन वायर है बच्चों, एक होता है फेज वायर, एक होता है, अ, न्यूट्रल वायर और एक होता है earthing wire. Okay, phase wire जिसमें से करंट जाता है, दूसरा होता है न्यूट्रल वायर, फेज वायर को लीव वायर भी कहते हैं, न्यूट्रल वायर, और एक होता है अर्थिंग। कई बार जो अर्थिंग वायर होता है वो अनकनेक्टेड होता है। अर्थिंग वायर का कंसेप्ट क्या होता है बच्चों, देख लो। सपोज कोई मेटालिक चीज है, मेटालिक इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, मो-, म-, एक मेटालिक इंस्ट्रूमेंट है समझो, मेटालिक। तो अर्थिंग वायर क्या करते हैं, इसको कनेक्ट करते हैं डायरेक्टली, इसके मेटालिक बॉडी को कनेक्ट करते हैं और ये लेके जाके जमीन में गाड़ देते हैं। जमीन में ऐसी मेटालिक प्लेट होती है, इसमें कोयला नमक वगैरह डाल के रख देते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? बिकॉज किसी रीजन से, समझो किसी रीजन से क्या हुआ, ये जो तीन वायर थे, तीन वायर कौन कौन से, लीव, न्यूट्रल और अर्थिंग, ये लीव वायर कट हो गया और इसके मेटेलिक बॉडी को टच किया इसने। तो मेटेलिक बॉडी को अगर टच किया तो इसमें चार्ज फ्लो होगा। अब अगर आप इसको टच करोगे, इसको टच करोगे, इसको टच करोगे आप, तो आपके जरिए सारा चार्ज किधर चला जाएगा, अर्थ में। तो आपके अंदर से करंट फ्लो होगा ना, तो आपके अंदर से करंट फ्लो होगा तो यू, यू मे, अ, आप मर सकते हो ना, ठीक है ना। तो अगर आपने अर्थिंग प्रोवाइड की है, अर्थिंग प्रोवाइड की है, तो जैसे ही ये वायर मेटेलिक बॉडी के कांटेक्ट में आ गया, इसमें से जो चार्ज फ्लो हो रहा है, एक्सेसिव चार्ज इस कनेक्शन के थ्रू जमीन में चला जाएगा। और जमीन कितना भी चार्ज डाइजेस्ट कर सकती है, it is the best neutral source या बेस्ट सो निगेटिव टर्मिनल, जो अर्थ होती है it is the best negative terminal. सारा कितना भी निगेटिव चार्ज है ऑब्जर्व करते हो। लाइटनिंग, लाइटनिंग का कंसेप्ट क्या होता है? लाइटनिंग, बिजली क्यों कड़कती है, बिजली क्यों गिरती है? लाइटनिंग क्या होता है, सपोज ये एक आपका आ, एक ढग, ढग है, पाण्याचं ढग, ओके, मतलब आपका सपोज ये बादल है, ये बादल, ये दूसरा बादल है, तो ये अगर एक दूसरे पे रब होंगे, रब होंगे, एक दूसरे पे रब होंगे, रब होने से यहाँ पर स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, बहुत सारा चार्ज जनरेट हो जाता है। तो बहुत सारा चार्ज मतलब ये पॉजिटिव चार्ज होगा। तो जो अर्थ होता है, अर्थ, ये निगेटिव चार्ज होता है, तो ये पॉजिटिव टर्मिनल, ये निगेटिव टर्मिनल, अब इन दोनों के बीच में जो वोल्टेज जनरेट होता है वो ten to the power six volt होता है। इमेजिन करो एक million volt, ten to the power six volt. तो अब इतना ज्यादा वोल्ट अगर जनरेट हुआ तो बहुत फास्टली ऐसा क्या हो जाएगी, वो इलेक्ट्रिसिटी नीचे आएगी। इसी को हम क्या कहते हैं, लाइटनिंग कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये फ्लो होती है। तो अगर मेटेलिक बॉडी का इंस्ट्रूमेंट है आपका, तो उसको अगर हमने एक वायर कनेक्ट कर दिया और वो जमीन में गाड़ दिया ले जाकर, तो अगर लाइव वायर सपोज एक्सीडेंटली इसको टच हो गया तो इसमें चार्ज जमा हो सकता है, तो ये चार्ज ये वायर के थ्रू इधर चला जाएगा। अब आप इसको टच भी करोगे तो आपको उतना ज्यादा फील आएगा क्या, मतलब उतना हाई करंट आएगा क्या, नहीं, because यहाँ पर करंट के लिए ऑलरेडी एक पाथ है, ठीक है। तो ये कंसेप्ट होता है अर्थिंग वायर का। तो अर्थिंग वायर का ज्यादा टेंशन नहीं लेना, ठीक है। कई बार इसको अनकनेक्टेड हम छोड़ देते हैं, ठीक है। तो अब क्या होता है, ये फेज वायर और न्यूट्रल वायर, सपोज एक्सीडेंटली क्या हो गया, ये इसके ऊपर प्लास्टिक की कवरिंग होती है, सपोज, अ, किसी, अ, चू, चूहे ने काट दिया उसको, या फिर, अ, बहुत दिनों के बाद ये ब्रेक हो गया और फेज वायर और न्यूट्रल वायर एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में आ गया, ठीक है। अब ये फेज वायर और न्यूट्रल वायर ऐसे आगे जाके किसी रेजिस्टेंस से कनेक्ट होगा। What do you mean by resistance? वहां पर फैन होगा, लाइट होगी या कोई मशीन होगी। तो ये करंट इधर से जा रहा है, मशीन में यूज हो रहा है, इधर से वापस आ रहा है, ठीक है। मतलब रेजिस्टेंस ये जो एनर्जी है इसकी ये यूटिलाइज कर रहा है। लेकिन सपोज अगर ये डायरेक्टली यहां पर कनेक्ट हो गया, इसको ये कनेक्ट हो गया, तो क्या हो जाएगा, इस पाथ का जो रेजिस्टेंस होगा वो बहुत कम होगा, because ये कंडक्टर बन गया ना, ये दोनों एक दूसरे को टच हो गए। अब ये दोनों अगर एक दूसरे से टच हो गए तो यहाँ पर बहुत सारा करंट, करंट सडनली फ्लो करेगा। तो बहुत सारा करंट अगर सडनली फ्लो करेगा तो बहुत सारे कोलिजन होंगे, बहुत सारे कोलिजन होने से क्या हो जाएगा, हीट जनरेट होगी। और अगर यहाँ पर अगर कोई इनफ्लेमेबल, ज्वलनशील, इनफ्लेमेबल जो जल्दी जल सकता है, सपोज कपड़ा है, रुई है या ऐसी कोई चीज है, कागज है, इसके नजदीक होगा तो क्या हो जाएगा, वो जलने लगेगा, उसका भी टेम्परेचर बढ़ जाएगा, जलने लगेगा और आग लगती है, ठीक है। तो इसी क्या कहते हैं, शॉर्ट सर्किट कहते हैं। क्या कर-, कहते हैं, शॉर्ट सर्किट, ठीक है। समझ गए आप? चलो ठीक है। तो शॉर्ट सर्किट मैं आपको बताता हूं। If bare live wire and bare neutral wire, bare मतलब भोंगड़, <laughs> मतलब उस पर कवर, आवरण रहेगा क्या, कवर रहेगा क्या, नहीं, ठीक है ना। मतलब इफ बेयर, इफ बेयर मतलब without plastic cover, okay, if bare live wire and, and bare neutral wire, neutral wire, if bare earth wire touch each other, touch each other, एक दूसरे को टच करेंगे, टच ईच अदर, तो क्या होगा, resistance of circuit become very small. Direct contact में आ गया ना, उधर मोटर में करंट यूज ही नहीं होगा, ठीक है। हमने क्या किया, ये हमारा एक वायर है, ये दूसरा वायर है, यहाँ पर हमने एक इलेक्ट्रिक मोटर चालू की है, ठीक है। ये लिव वायर है हमारा, ये लाइव वायर है, ये न्यूट्रल वायर है। लेकिन किसी वजह से, किसी वजह से इसका आवरण और इसका जो, अ, कवर था बेयर हो गया, इसका जो प्लास्टिक कवर था निकल गया और ये एक दूसरे के कांटेक्ट में आ गए, तो आगे करंट जाएगा ही नहीं, यहाँ से बहुत सारा करंट जाएगा। तो if bare live wire and bare neutral wire touch each other, then resistance, then resistance, resistance of circuit becomes very small, resistance of circuit becomes very small, बहुत कम हो जाएगा। Resistance of circuit become very small, तो सर्किट का रेजिस्टेंस कैसे हो जाएगा, आ, बहुत स्मॉल हो जाएगा। तो रेजिस्टेंस कम होगा तो very huge current, very huge current, very huge current flows, flows through circuit, बहुत ज्यादा करंट फ्लो होने लगेगा। ओके, सर्किट में से बहुत ज्यादा करंट फ्लो होने लगेगा। अब जितना ज्यादा करंट फ्लो होने लगेगा इसी को क्या बोलेंगे हम, इसी को क्या बोलेंगे हम, this condition is called as short circuiting. इसको ही क्या कहते हैं, short circuiting. This concept is called as short circuiting. In short circuiting large amount of heat is generated, ज्यादा करंट की वजह से large amount of heat, large amount of heat is generated, is generated, बहुत सारी हीट जनरेट होगी। तो बहुत सारी हीट जनरेट होने से नुकसान ही हो जाएगा अगर उसके सराउंडिंग में, उस वायर के सराउंडिंग में अगर इन्फ्लामेबल सब्सटेंस होंगे, if, if wire is, wire is surrounded by, surrounded by inflammable, ज्वलनशील, inflammable materials, inflammable materials like, uh, रुई है, कागज है, ऐसा कुछ होगा तो वो, आ, आग लग जाएगी उसको और सारी चीजें जलने लगेगी, ठीक है। तो इसी तरह से, अ, शॉर्ट सर्किटिंग की वजह से कई बार क्या हो जाता है, आग लग जाती है, ठीक है, क्या हो जाता है, आग लग जाती है। तो अब इसको अवॉइड करने के लिए क्या किया जाता है बच्चों, लाइव वायर पे हमेशा क्या किया जाता है, सर्किट प्रोटेक्टर बिठाया जाता है। क्या बिठाया जाता है, circuit protector. Circuit protector basically होता क्या है, Fuse होता है। क्या होता है, Fuse होता है। तो Fuse क्या होता है, हमने क्या किया लाइव वायर में, ओके सॉरी, चलो इसको हम आगे पढ़ेंगे, नो प्रॉब्लम, ओके। तो ये हो गया हमारा शॉर्ट सर्किटिंग। क्या हो गया, शॉर्ट सर्किटिंग, ठीक है, शॉर्ट सर्किटिंग हो गया, चलो ठीक है। अब शॉर्ट सर्किटिंग के बाद होता है ओवरलोडिंग। ओवरलोडिंग के लिए Fuse से प्रोटेक्ट किया जाता है बच्चों, I am really sorry, हाँ, शॉर्ट सर्किटिंग को। अब इसके बाद पढ़ते हैं ओवरलोडिंग। ओवरलोडिंग तो पहले देखेंगे ओवरलोडिंग किसे कहते हैं, ठीक है। तो ओवरलोडिंग मतलब क्या, a flow of large amount of current in a circuit, a flow of, a flow of large amount, large amount of current, large amount of current in a circuit, large amount of current in a circuit beyond the permissible value, beyond, beyond the permissible value, जितनी परमिशन है उससे ज्यादा, beyond the permissible value, permissible value से ज्यादा करंट फ्लो होना is called overloading, is called overloading. अब देखेंगे ओवरलोडिंग क्यों होता है, ठीक है, ओवरलोडिंग क्यों होता है, ठीक है ना। तो, अ, cause of overloading, cause overloading का कॉज क्यों होता है देख लो बच्चों। अ, when many electrical appliances, when many electrical appliances, when many electrical appliances are, when many electrical appliances are, many electrical appliances of high power rating, मतलब जैसे मिक्सर है, मोटर है, एसी है, high power rating, many electrical appliances of high power rating such as geyser, AC, refrigerator, ठीक है, such as geyser, okay, AC, refrigerator, refrigerator, ठीक है ना, इस तरह के जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं, अ, रेफ्रिजरेटर स्विच ऑन साइमल्टेनियसली, इनको एक बार ही चालू किया, स्विच ऑन साइमल्टेनियसली, तो एक ही बार अगर आप इसको चालू करोगे तो क्या हो जाएगी, ओवरलोडिंग हो जाएगी। क्या हो जाएगी, ओवरलोडिंग। ओके, तो overloading can be avoided by not connecting. Okay, तो इसका कैसा प्रिवेंशन क्या है, प्रिवेंशन क्या है, तो जिसका जिस वजह से हो रहा है उसको अवॉइड करना, not switching on, switching on the many appliances at the same time. बताऊंगा बच्चों, घबराइए मत, सारी चीजें explain करूंगा एट द सेम टाइम, ठीक है। सपोज बच्चों एक रफ आइडिया मैं आपको बताऊंगा। सपोज हमने क्या किया, एक सोर्स ले लिया, क्या किया हमने, एक सोर्स ले लिया, ठीक है। Suppose this is the source, ठीक है। अब हमारे जो अप्लायंसेस होते हैं, यहाँ पर एक अप्लायंस है, ये दूसरा अप्लायंस है, चलो ठीक है, अच्छी डायग्राम बनाएंगे थोड़ी सी, हाँ। चलो ये एक अप्लायंस है हमारा, ये दूसरा अप्लायंस, ये तीसरा अप्लायंस, ठीक है। अब इनको हमने क्या किया, पैरेलली कनेक्ट किया ऐसे, ठीक है। अब ये पैरेलली कनेक्ट किया हमने, और ये हमारा मीटर है, मीटर को कनेक्शन दे दिया हमने, ठीक है, इस तरह से हो गया। तो ये हमारा एसी है, अ, ये हमारा क्या है, रेफ्रिजरेटर है, अ, रेफ्रिजरेटर है, और ये हमारा क्या है, अ, गीजर है, सपोज हाई पावर रेटिंग वाले इंस्ट्रूमेंट है। अब क्या होगा देख लो, यहां से करंट जाएगा आए, ये करंट जाएगा, यहाँ पे कुछ करंट जाएगा, यहाँ पे कुछ करंट जाएगा, यहाँ पे कुछ करंट जाएगा, ठीक है। तो अब सबको आपने अगर चालू कर दिया तो ये हाई पावर रेटिंग वाले इंस्ट्रूमेंट है। एसी बोलेगी भाई मुझे चालू होने के लिए ज्यादा करंट चाहिए, मेरे तरफ ज्यादा आ जा। रेफ्रिजरेटर बोलेगा मेरे तरफ ज्यादा आ जा, गीजर बोलेगा मेरे तरफ ज्यादा आ जा। तो यहां पर इस नोड पर, इस जंक्शन पर तीनों तरी, तीनों जगह से करंट की ज्यादा मांग होगी। तो करंट की अगर ज्यादा मांग होगी तो ये सोर्स ज्यादा करंट देने की कोशिश करेगा। अब ये अगर ज्यादा करंट देगा लिमिट से ज्यादा, तो क्या हो जाएगा बच्चों, ओवरलोडिंग हो जाएगी, ओवरलोडिंग हो जाएगी। और ओवरलोडिंग की वजह से क्या हो सकता है, आंच लग सकती है, heating effect of electric current की वजह से, ठीक है। अब इस ओवरलोडिंग को अगर अवॉइड करना है तो सपोज आपको जो है मैक्सिमम वैल्यू कितनी देनी है, वन एम्पियर, कितनी देनी है, वन एम्पियर। तो आप क्या करो, यहां पर एक Fuse बिठा दो, क्या बिठा दो, Fuse.
ठीक है ना। अब कंसेप्ट ऑफ Fuse शुरू हो रहा बच्चों, अच्छे से देखो, Fuse बिठा दो। Fuse एक low melting wire, low melting point wire connect करते हैं। सिंपल क्या करते हैं, एक low melting point wire connect करते हैं, मतलब जो थोड़ा सा भी गर्म हो जाए तो पिघल जाएगी, ठीक है। तो अब ऐसी वायर बिठाओ जिसमें से सिर्फ एक एम्पियर करंट जाने तक ही वो सॉलिड स्टेट में रह सकती है। एक एम्पियर से थोड़ा भी करंट अगर ज्यादा होगा या तो वो गर्म हो जाएगी और पिघल जाएगी, ठीक है। तो ये क्या किया हमने, low melting, uh, point, low melting point wire connect कर दी, जिसको हम Fuse बोलेंगे। अब सपोज इसमें से 1.2 एम्पियर करंट जा रहा है, कितना, 1.2 एम्पियर करंट, तो ये इतना गर्म हो जाएगी कि गर्म होने पर ये पिघल जाएगी। जैसे ही ये पिघल जाएगी इलेक्ट्रिसिटी बंद हो जाएगी, जिसको हम Fuse उड़ जाना कहते हैं। क्या कहते हैं, Fuse उड़ जाना। तो सर्किट ब्रेक हो जाएगा और बंद हो जाएगा। फिर आप जाके देखोगे, Fuse चेक करोगे, फिर से आप उसको कनेक्ट करोगे। इस वजह से क्या हो जाएगा, ये इंस्ट्रूमेंट प्रोटेक्ट हो जाएंगे। अदरवाइज अगर आपने Fuse कनेक्ट नहीं किया होता तो बहुत सारा करंट इधर चले जाता और ये डैमेज हो सकता है, ठीक है ना। वहां पर शॉर्ट सर्किटिंग या ओवरलोडिंग का प्रॉब्लम हो सकता था, ठीक है। तो ओवरलोडिंग क्या होता है, flow of large amount of current in a circuit beyond the permissible value. Permissible value से ज्यादा करंट फ्लो होना उसे कहते हैं ओवरलोडिंग। और इसका कॉज क्या होता है, बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट एट अ टाइम चालू कर देना, उस वजह से ये होता है। और इसका प्रिवेंशन क्या है कि भाई बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट एट अ टाइम चालू मत करो, ठीक है। तो इस तरह होता है, ठीक है। अब इसके बाद क्या होगा बच्चों, जो ये होता है क्या, हाँ, हमारा, उम, Fuse, Fuse के बजाय आप एक स्पेशल टाइप के, अ, सर्किट ब्रेकर भी आजकल यूज हो रहे हैं। उन्हें क्या कहते हैं बच्चों, उन्हें कहते हैं एमसीबी। आजकल एमसीबी यूज हो रहा है। अब Fuse का ड्रॉबैक ये है बच्चों, आपको जाना पड़ेगा, Fuse चेक करना पड़ेगा, फिर उसको निकाल के वायर चेंज करना पड़ेगा, फिर आधा घंटा उसमें वेस्ट हो जाएगा। तो इससे बढ़िया आप एक अरेंजमेंट यूज कर सकते हो जिसकी वर्किंग आपके सिलेबस में नहीं है, जिसको कहा जाता है एमसीबी। एक बॉक्स में कनेक्ट हुआ है। आजकल आप जाके Fuse नहीं चेक करते, आप जाके देखते हो एमसीबी, वो बोर्ड में एमसीबी क्या होता है, नीचे होगा तो आप उसको ऊपर कर देंगे, डायरेक्ट चालू हो जाएगा, ठीक है। तो एमसीबी, एमसीबी का लॉन्ग फॉर्म होता है मैनिचुअर सर्किट ब्रेकर्स। एमसीबी क्या होता है, miniature circuit breakers, okay, miniature, miniature circuit breaker. ये अलग-अलग डिजाइन में आते हैं, circuit breaker, miniature circuit breaker. तो मैनिचुअर सर्किट ब्रेकर एक टाइप का स्विच होता है बच्चों। एक रफ आइडिया बता देता हूं मैं आपको, इसकी वर्किंग आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है। तो ये लाइव वायर को ही कनेक्ट होता है, जैसे Fuse लाइव वायर को होता है, मैनिचुअर सर्किट ब्रेकर भी लाइव वायर को भी कनेक्ट होता है। तो इसमें क्या किया जाता है, कुछ इस तरह का स्विच अरेंज किया जाता है कि अगर, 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 अगर क्या होगा इसमें, एक सपोज ये 1 एम्पियर करंट अलाउड है, तो 1.2 एम्पियर करंट अगर यहां पर चला गया तो 1.2 करंट एम्पियर जैसे ही जाएगा तो ये स्विच ऑटोमेटिकली नीचे चला जाएगा, magnetic effect of electric current से, जो कि आपके सिलेबस में फिलहाल नहीं है। इस, ये, ये जो स्विच है वो नीचे चला जाएगा और सर्किट ब्रेक हो जाएगा और करंट फ्लो नहीं होगा। तो सिंपली आपको जाकर क्या करना है, देखना है कि एमसीबी में स्विच नीचे है या ऊपर है। तो अगर नीचे होगा तो ओवरलोडिंग हो गई थी और आपका सर्किट ब्रेक हो गया। आप उसको क्या करो, सिंपली ऊपर कर दो, सप्लाई शुरू।
ठीक है, ज्यादा इंस्ट्रूमेंट चालू करना बंद कर दो और उसको ऊपर कर दो, मतलब वायर वगैरह कनेक्ट करने की जरूरत है क्या? नहीं। तो इसकी वर्किंग आप डिटेल में इंजीनियरिंग में पढ़ोगे या फिर नेट पे देख लेना, आपको अभी चाहिए तो। इसे कहते हैं एमसीबी या मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। तो Fuse के जगह आप क्या यूज कर सकते हो? एमसीबी। अब Fuse अलग-अलग शेप में आ जाते हैं बच्चों कई बार, ठीक है। आप इन्वर्टर का Fuse देख लो, अलग साइज का होता है, दूसरे चीजों का Fuse देख लो, वो अलग साइज का होता है, ठीक है। अब इसके बाद हम, अ, इलेक्ट्रिकल कंजम्पशन के, अ, कुछ प्रॉब्लम पढ़ेंगे, ठीक है। तो, तो नेक्स्ट प्रॉब्लम, आज का प्रॉब्लम नंबर, अ, 1 क्या कहता है देख लो, नंबर 1, ओके। हर बार प्रॉब्लम पॉज करके ट्राई करना। एन Electric Iron rated, uh, 750 watt, एक Electric Iron है जिसका पावर है 750 वैट, कितना है? 750 watt, okay. 750 watt is operated for 2 hours per day, okay, operated for 2 hours per day. Time कितना है? 2 आवर्स पर डे। एक दिन में कितने बा-, अ, घंटे यूज हो रहा है? 2 hours. How much energy is consumed by electric iron in 30 days, okay. Electric energy consume, energy पता करनी है आपको, एनर्जी कितनी कंज्यूम हुई, कितने दिन में? 30 दिन में। कितने दिन में? 30 दिन में, ओके। तो हम पहले क्या करेंगे, टोटल टाइम ऑफ, अ, ऑपरेशन निकालेंगे। टोटल टाइम ऑफ ऑपरेशन मतलब उसको कितने दिनों तक, कितने टाइम के लिए 30 दिन में ऑपरेट किया गया। तो एक दिन में अगर 2 घंटे तो 30 दिन में कितना, 2 इंटू थर्टी, मतलब कितने घंटे चलाया गया उसको, 60 आवर। उस इस्त्री को हमने कितने घंटे चलाया, 60 आवर। तो जब भी आपको इलेक्ट्रिक एनर्जी फाइंड आउट करना है तो किलोवाट आवर में फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो make sure that your time is in hour and power is in kilowatt, but here power is in watt. तो how to convert watt into kilowatt, just divide by 1000, okay. तो पावर क्या हो जाएगा, 750 वैट, इसको अगर 1000 से डिवाइड कर दोगे ये हो जाएगा किलोवाट। तो सिंपली करना क्या है, 1 2 3, 1 2 3, तो ये आ जाएगा 0.75 किलोवाट। अब हमें पता है इलेक्ट्रिक एनर्जी क्या होता है, पावर इनटू टाइम। तो हमारा सिंपली पावर किसमें है, किलोवाट में, टाइम किसमें है, किसमें, आवर में। तो पावर, पावर किसमें, पावर कितना है, 0.75, 0.75 किलोवाट बराबर इनटू टाइम कितना है, 60 आवर। अब आप बोलोगे सर टाइम तो 2 आवर है ना, अरे भाई 2 आवर पर डे है, लेकिन हमारे, हमें 30 डे का पूछा गया है। तो एक दिन में अगर 2 घंटे चलेगा तो 30 दिन में 60 घंटे। तो ये अगर 0 मर गया तो ये इधर चला जाएगा, ये हो जाएगा 7.5 इंटू सिक्स, अ, साया पंचे तीस ला शून्य हात चाले तीन, साती सकम बेचाळ, त्रेचाळ चौरेचाळ पंचेचाळ, एक के बाद पॉइंट, और ये क्या बचेगा kilowatt hour, and this kilowatt hour is nothing but unit. तो कितना बिल आएगा, 45 unit का। तो कितनी इलेक्ट्रिक एनर्जी कंज्यूम हुई, 45 unit. कई बार इसका, अ, Electric Bill फाइंड आउट करने के लिए दे देता है, एक unit का इतना रेट होता है तो इलेक्ट्रिसिटी बिल फाइंड आउट करो, ठीक है। सो 45 किलोवाट आवर या 45 unit electric, अ, एनर्जी कंज्यूम होगी, ठीक है। Let us move on to problem number 2, okay. तो क्या बोलता है देख लो बच्चों, who will spend more energy, who will spend more energy, more electric energy. एक टीवी है, देख लो एक टीवी है, चलो टीवी ले लेंगे, ये सपोज ये टीवी है, पूरी डायग्राम नहीं बनाऊंगा मैं अब, ये टीवी है और दूसरा क्या है, दूसरा क्या है, एक टीवी है और एक हीटर है, टीवी है और एक हीटर है। तो टीवी को कितना यूज किया हमने, टीवी की पावर रेटिंग है 500 वैट, कितना है 500 वैट, और कितने देर के लिए यूज किया, आ, कितने 30 मिनट के लिए। टीवी को कितनी देर यूज किया, 30 मिनट, जिसके पावर रेटिंग कितनी है 500 वैट। ओके, उसके बाद हीटर कितना है 600 वैट, पावर रेटिंग ज्यादा है, और इसको कितना 20 मिनट यूज किया, ठीक है। तो कौन ज्यादा इलेक्ट्रिक एनर्जी कंज्यूम करेगा, चलो कोई प्रॉब्लम नहीं। तो पहले हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रिक एनर्जी ऑफ टीवी निकालेंगे। Electric energy of TV is equal to power into time, ठीक है। तो पावर हमें किलो वैट में चाहिए, तो ये तो वैट में है ना, तो 500 डिवाइडेड बाय 1000, कैसे करोगे, 1000 से डिवाइड करेंगे तो ये किलो वैट हो जाएगा, इनटू टाइम मिनट में है, 30 मिनट मतलब आधा घंटा होता है, 30 मिनट अगर इसको आप 60 से डिवाइड करोगे तो ये आवर में हो जाएगा, बिकॉज एक घंटे में 60 मिनट होते हैं, तो 60 से डिवाइड करो तो ये क्या हो जाएगा 1 2 3 1 2 3, तो ये ऊपर हो जाएगा 0.5 किलो वैट इंटू ये 0 0 कैंसिल, 3 1 1 3 2 जा six, zero point one by two मतलब zero point five hour, five into five twenty five, दो के बाद point, zero point two five kilo watt hour, ठीक है। तो एनर्जी कितनी कंज्यूम करेगी TV, 0.25 kilo watt hour. Let us move for heater. Electric energy consume by heater is equal to power into time. तो पावर कितना है यहाँ पर 600 वैट, बट वैट नहीं, हमें किलो वैट करना है, तो किलो वैट मतलब 1000 से डिवाइड करना है, ये हो जाएगा किलो वैट। और मिनट को आवर करना है तो 20 डिवाइडेड बाय 60, ये हो जाएगा आवर। अगर आप क्या करोगे, मिनट को 60 से डिवाइड करोगे तो it will be converted into hour. तो ये 1 2 3, 1 2 3, तो ये हो जाएगा 0.6 into 0.6 kilo watt, kilo watt into two one one, two one one, two three जा, ठीक है, तो ये हो जाएगा one by three hour, three one जा वन, थ्री जीरो जीरो, थ्री टू जा सिक्स, मतलब zero point two kilo watt hour. Clearly बच्चों देख लो, electric energy consume by TV is 0.25 और ये 0.2 है, तो कौन सा ज्यादा होता है, 0.25 या 0.2, बताओ जल्दी। 0.25 ज्यादा होता है या 0.2, तो electric energy of TV will be more, TV की electric energy will be more, electric energy of TV will be greater than electric energy of heater. तो टीवी क्या करेगी, हीटर से ज्यादा इलेक्ट्रिक एनर्जी कंज्यूम करेगी। हो गया, चलो ठीक है, this is the numerical number 2, ठीक है। Let us move on to numerical number next. क्या बोल रहा है, if a TV set of rating 100 watt operate 6 hour per day, find the number of units consume in a leap year. किसमें, लीप ईयर में। लीप ईयर में कितने डेज होते हैं, 366 डेज। नॉर्मली ईयर में कितने डेज होते हैं, 365, लेकिन लीप ईयर में कितने होते हैं, 366 डेज। तो क्या बोल रहा है देख लो बच्चों, कई बार ये भी आ जाता है न्यूमेरिकल ऐसा। ओके, प्रॉब्लम नंबर आज का थर्ड प्रॉब्लम, ये क्या बोल रहा है, टीवी रेटिंग पावर, पावर कितना है इसका, 100 watt, 100 watt, watt is not allowed ना बच्चों, इसका किलो वैट करना पड़ेगा। तो 100 को अगर 1000 से डिवाइड करोगे तो ये हो जाएगा किलो वैट। तो कैसे करोगे, 1 2 3, वन टू थ्री, तो ये हो जाएगा 0.1 किलोवाट। तो टीवी की पावर रेटिंग कितनी है? 0.1 kilowatt. Operate for 6 hour per day. Time कितना है? 6 आवर पर डे। तो पूरे ईयर के लिए पता करना है, वो भी लीप ईयर। तो लीप ईयर में क्या होता है? लीप ईयर हैज 366 डेज। कितने डेज होते हैं? 366 डेज, ठीक है। तो पर डे कितना आवर चला रहे हो आप? 6 डे। तो टोटल टाइम क्या होगा? टोटल टाइम तो एक दिन में 6 घंटे, दो दिन में 12 घंटे, तो 366 दिन में छह गुनीले तीन सौ छसठ, तो कितना हो जाएगा? साई साई छत्तीस ला सहा टाइम, हा साई साई छत्तीस ला सहा, चालीस तीन, साई साई छत्तीस, सदतीस, अडतीस, एकोणचाळीस ला नऊ, चालीस तीन, साई त्र्याण्णव, अठरा, एकोणीस, बीस, इक्कीस, दो हजार एक सौ छियानवे घंटे, ठीक है ना। अ, two thousand, two thousand one hundred, uh, ninety six, okay, इतने घंटे आप ऑपरेट करोगे उसको, ठीक है। तो एनर्जी, एनर्जी कैसे निकालोगे? पावर इंटू टाइम। तो पावर कितना है? Power is 0.1 kilowatt and time is 2196 hour. तो सिंपली ये 0.1 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये पॉइंट इधर शिफ्ट हो जाएगा, तो 219.6 किलोवाट आवर, और इसको ही प्यार से हम क्या बोलेंगे? 219.6 unit. इतना इलेक्ट्रिसिटी का बिल आएगा आपका, या इतने यूनिट्स आपके बर्न करेगी टीवी लीप ईयर में। किसमें? लीप ईयर में, ठीक है। So this is numerical number 3। Let us move on to numerical number 4। Fourth numerical क्या कहता है? An electric appliance, an electric appliance of power rating 300 watt. इसका पावर कितना है? 300 watt, okay, no problem. Uh, is use 5 hours per day. तो टाइम क्या है? 5 hours per day, perfect, okay. Uh, in a month of March find the number of unit consume. तो मार्च में कितने दिन होते हैं? 31। जनवरी, फरवरी, मार्च, मार्च मतलब 31, ऐसे मेजर करते हो ना आप, जनवरी में, फरवरी, मार्च, मार्च। तो, अ, टोटल टाइम मार्च में निकालना है, तो मार्च में 31 डेज होते हैं, ठीक है ना। मार्च में कितने डेज होते हैं? 31 डेज। तो टोटल टाइम, टोटल टाइम, तो टोटल टाइम पता करेंगे, कैसे पता करोगे? एक दिन में 5, दो दिन में 10, तो 31 दिन में कितना? पांच गुने इकतीस, पांच एक पांच, पांच त्रिक पंद्रह। तो टोटल हमने 155 घंटे क्या ऑपरेट किया, उस अप्लायंस को ऑपरेट किया। तो एनर्जी पता करनी है आपको, तो energy is equal to power into time. Make sure that power should be in, uh, kilowatt, but watt में है ना, तो कैसे करोगे? 300 डिवाइडेड बाय 1000, 1000 से डिवाइड कर दिया कि वो किलोवाट में हो जाएगा, तो this will be in kilowatt, और टाइम आवर में होना चाहिए, तो ये है 155 आवर, नो प्रॉब्लम। तो 1 2 3, दो कैंसिल हो जाएंगे, एक इधर सरक जाएगा, तो 0.3 इंटू 155 किलोवाट आवर। तो पाच त्रिक पंधराला पाच, हातच्याला एक, पाच त्रिक पंधरा, सोळाला सहा, हातच्याला एक, तीन एक तीन आणि एक चार, पॉइंट एक के बाद तो 46.5 किलोवाट आवर, या किलोवाट आवर को ही हम क्या बोल देंगे? unit बोल देंगे। तो कितनी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम होगी? 46.5, परफेक्ट, 46.5 unit, इतनी इलेक्ट्रिसिटी हमारी कंज्यूम हो जाएगी, ठीक है। हर बार आपको गिवन डेटा के बाद प्रॉब्लम पॉज करके ट्राई करना है, ठीक है। Let us move on to next problem, जो भी नंबर है देख लेना, numerical नंबर 4 मेरे हिसाब से। तो a washing machine is rated 300 watt, operates 1 hour per day. तो पावर कितना है वॉशिंग मशीन का, 300 वैट, किलो वैट करेंगे 1000 से डिवाइड करके, operated for 1 hour per day, तो टाइम कितना, 1 आवर पर डे, एक दिन में 1 घंटा, ठीक है। उसके बाद if the cost of 1 unit, okay, cost उसका जो रेट है unit का three rupees, 3 rupees per unit है, एक unit का 3 रुपए बिल आता है आपको। The cost of energy operated the washing machine for a month of March, March month का बिल निकालना है आपको, electric bill. तो आपको पता होना चाहिए मार्च में 31 डेज होते हैं, कितने, 31 डेज होते हैं, there are 31 days in the month of March. तो अब अगर आप एक दिन में 1 घंटा यूज करोगे तो मार्च के महीने में 31 दिन होते हैं, 31 दिन में 31 घंटा, तो total time, total time of utilization कितना होगा, 31 आवर। वाई, एक दिन में एक ही घंटा यूज करें ना, तो 31 दिन में 31 घंटे। तो पहले हम unit इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम निकालेंगे, तो energy consume is equal to power into time. Make sure that power should be in kilowatt, but यहाँ पर वैट में है 300 वैट, तो क्या करोगे, 1000 से डिवाइड कर दो, ये हो जाएगा किलो वैट। अब इसको कितने घंटे तक चलाया आपने, एक दिन में 1 घंटा, लेकिन 31 दिन के लिए, तो 31 घंटे चल पड़ा वो, तो 1 2 3, 1 2 3, तो ये 0.3 इंटू 31 किलो वैट आवर, तो तीन एक तीन, तीन त्रिक, अ, नौ, तीन एक तीन, तीन त्रिक नौ, एक के बाद नौ, नौ, nine point three kilo watt hour, मतलब टोटल एनर्जी कितनी कंज्यूम हुई, 9.3 unit, ठीक है। अब टोटल बिल, टोटल बिल अभी क्या होता है बच्चों, एक unit का आपको कितना देना है, 3 रुपया, तो आपने कितने, अ, unit, अ, बर्न किए, 9.3, तो एक का अगर 3 रुपया तो 9.3 का कितना, 9.3 इंटू थ्री, थ्री थ्री नाइन, नौ त्रिक सत्तावीस, तो लगभग 28 रुपए आपको पे करने पड़ेंगे, ठीक है। तो 27.9 रुपीज आपको पे करना पड़ेगा। तो सिंपली आपको क्या करना है, number of units find out करना है और कॉस्ट देखना है, 3 रुपये है, 4 रुपए है, उस हिसाब से आपको सिंपली, अ, electric bill पता करना है, आप आसानी से पता कर सकते हो, ठीक है। Let's move on to next problem. And electric iron, uh, 1100, ठीक है, नेक्स्ट नंबर जो कुछ भी है, यार Electric iron जिसका पावर है, अ, 1100 वैट पावर है, अ, is operated for 2 hours daily, तो टाइम क्या है, 2 hours per day, okay, no problem. Uh, what will be the electrical consumption expense for the month of, for the month of April. अब अप्रैल में कितने दिन होते हैं बच्चों, अप्रैल में 30 डेज होते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो अप्रैल में पता करना है आपको, चलो अप्रैल में पता करेंगे, नो प्रॉब्लम। अप्रैल में 30 डेज होते हैं, पता होना चाहिए।
जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, अप्रैल में खड्डा है ना, मतलब 30 दिन। ओके, तो अप्रैल में 30 दिन होते हैं। और इसका जो कॉस्ट है बच्चों, कॉस्ट क्या है, five rupees per day, five rupees, sorry five rupees per unit, या unit को क्या बोलेंगे, किलोवाट आवर, कोई बात नहीं बच्चों, ठीक है। अब क्या करेंगे देख लो, टोटल टाइम पहले फाइंड आउट करेंगे, टोटल टाइम, टोटल टाइम। तो यहाँ पर देख लो, एक दिन में 2 घंटे, तो 30 दिन के कितने, 60 घंटे, 60 आवर्स, ठीक है। तो एनर्जी निकालेंगे, energy is equal to power into time. Power कितना है, 1100 वैट, लेकिन किलो वैट चाहिए ना, तो 1000 से डिवाइड कर दिया तो किलो वैट हो जाएगा। और टाइम कितना है, टाइम एक दिन का 2 है, लेकिन 30 दिन का 60, 60 आवर। तो 1 2 3, 1 2 और ये 1.1 हो जाएगा, 1.1 इंटू 60 किलो वैट आवर। तो ये पॉइंट मर जाएगा इससे, अक्कर सात सहासठ किलो वैट आवर, मतलब कितना, 66 unit. एक unit का कितना पे करना पड़ रहा है, 5, तो कितने unit बर्न किए आपने, 66। तो टोटल बिल, टोटल बिल एक का 5, तो 66 का कितना, 66 गुने पांच, साय पंचे तीस का जीरो, अच्छा तीन, साय पंचे तीस और तीन तैतीस, तो 330 रुपए आपको पे करना पड़ेगा बच्चों, 330 रुपीज बिल आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। लिख लो, हो गया। चलो let us move on to numerical number 6। तो इलेक्ट्रिसिटी बिल आप आराम से पता कर सकते हो, ठीक है। तो अभी क्या बोल रहा है, find the heat produce in joule if the current of, heat पता करनी है जो कुछ भी है, problem number 6, heat produce in joule if the current of 1 ampere, 0.1 ampere. तो करंट कितना दिया है, 0.1 एम्पियर, आपको हीट प्रोड्यूस पता करनी है। Okay, pass through the coil of resistance 50 ohm, resistance कितना है, 50 ओहम, नो प्रॉब्लम। ओके, उसके बाद, फॉर 2 मिनट, टाइम कितना है, 2 मिनट, 2 मिनट, चलो देखते हैं, no problem. Keeping other condition same, if the length of wire is reduced to 1/4 of original length, uh, what will be the heat produced? पहले हीट पता करेंगे। अच्छा, ओके, 2 मिनट मतलब 2 इंटू 60 मतलब ये हो जाएगा 120 सेकंड। क्या किया, सेकंड में किया ना यार टाइम, ठीक है ना, uh, एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं। तो एच आई आर टी के फॉर्म में कैसे निकालोगे, H is equal to I square R T. तो सिंपली 0.1 मतलब 10 टू द पावर माइनस 1, समझते हो, 0.1 मतलब 10 टू द पावर माइनस 1। तो एच क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर मतलब 10 टू द पावर माइनस 1 का स्क्वायर, आर कितना है 50 और टाइम कितना है 120। तो 10 टू द पावर माइनस 1 का स्क्वायर मतलब क्या, 10 to the power minus 2, rules of indices, minus 1 into 2 minus 2 into 50 into 120। तो ये 10 टू द पावर माइनस 2 और ये दो जीरो कैंसिल, बारह पंचे साठ, साठ जूल हीट जनरेट होगी। कितना, 60 जूल हीट जनरेट होगी, करेक्ट, 60 जूल हीट जनरेट होगी। अब इसको ले लेंगे H one, H one will be 60 joule, H one will be 60 joule. जब क्या किया हमने, अब क्या किया हमने, अ, तो जो वायर थी, अ, if the length of wire is reduced to 1/4, length क्या किया, 1/4, अ, रिड्यूस किया, अ, ओके, तो न, बाद की length L two is equal to L one by four किया, अ, बाकी सारे कंडीशन सेम रखे, तो what will be the heat produce, H two क्या होगा। देखो बच्चों दिमाग लगाना है, टेंशन नहीं लेना है।
तो बाकी सब कांस्टेंट रखा मतलब H, H is directly, H is equal to I R T, I square R T, current same time same, तो H directly proportional to R, ठीक है। अब देख लो, आपको नाइन्थ का फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, R is equal to rho L by A, याद आया, R is equal to rho L by A, rho is resistivity, A is area, L is length. तो बाकी सब कंडीशन कांस्टेंट है, सिर्फ लेंथ का प्रॉब्लम है। तो R will be directly proportional to L, R will be directly proportional to L, H directly proportional to R, R directly proportional to L, तो H directly proportional to L, तो H will be also directly proportional to L, okay. तो क्या हो जाएगा, H two by H one is equal to L two by L one, very simple, two one two one, या H one by H two is equal to L one by L two. तो एच टू हमें पता करना है, एच वन कितना है, एच वन है sixty is equal to L two, L two की जगह क्या रख सकते हो, L one by four divided by L one, L one से एल वन कैंसिल, सिक्सटी को इधर शिफ्ट कर दो, H two is equal to sixty divided by four, तो ये आ जाएगा पंद्रह जूल। तो अगर वन फोर्थ कर दोगे वायर को तो पंद्रह जूल, अ, हीट जनरेट होगी, पंद्रह जूल हीट जनरेट होगी, ठीक है। So this is numerical number six, okay. चलो बच्चों जल्दी जल्दी करो numerical number six. Let us move on to, uh, numerical number, uh, seven, okay. क्या बोल रहा है देख लो, calculate, uh, calculate the heat produce in a calorie, calorie में पता करना, if the current of, current दिया हुआ है zero point one ampere, perfect, no problem, uh, is pass through the wire of resistance forty one point eight ohm, okay, forty one point eight ohm, uh, for a time ten minute, चलो कोई बात नहीं, टेन मिनट, अब मिनट को पहले सेकंड कर लेंगे, टेन इंटू सिक्सटी, सिक्सटी से मल्टीप्लाई करोगे तो सेकंड हो जाएगा सिक्स हंड्रेड सेकंड, लेकिन कैलोरी में पता करना है, तो H is equal to formula क्या होता है, I square R T divided by four point one eight calorie, calorie में पता करना है तो फोर पॉइंट वन एट से जे से डिवाइड करना होता है, जीरो पॉइंट वन मतलब ten to the power minus one ampere, बराबर। चलो ठीक है, अब क्या करोगे, H simply values put up करो, आई स्क्वायर, आई स्क्वायर मतलब ten to the power minus one का स्क्वायर इंटू आर, आर कितना है four one point eight into time, time कितना है six hundred, six hundred, divided by, divided by time कितना है, sorry six hundred, I square R T हो गया डिवाइडेड बाय फोर पॉइंट वन एट, और सिंपली क्या आएगा ये कैलोरी में आ जाएगा, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा देख लो, हम्म, चलो ठीक है, ये ten to the power, uh, minus two हो जाएगा into four point, forty one point, चलो ठीक है, इसको अगर मैंने, अ, इसको कैंसिल किया मैंने, चलो ठीक है, forty one point eight into six hundred, uh, divided by four point one eight. अब देख लो बच्चों, अगर मैंने दिमाग लगाएंगे तो ये ten to the power minus two और ये दो जीरो कैंसिल, पहले ten to the power minus two और दो जीरो कैंसिल। अब मैंने अगर इसको यहां पर शिफ्ट किया तो इसका पॉइंट भी यहां पर शिफ्ट हो जाएगा, तो ये क्या आएगा forty one point eight divided by forty one point eight into ये क्या हो जाएगा सिक्सटी, तो ये इससे कैंसिल हो गया, तो आंसर आएगा सिक्सटी कैलोरी। वेरी सिंपल, हाँ, सिक्सटी कैलोरी, या फिर कैलकुलेशन आपको जैसे करना है कर लेना, इसका आंसर आना चाहिए सिक्सटी कैलोरी, ठीक है। So this is about numerical number seven.
Let us move on to numerical number 8। Calorie में पूछ ले तो सिर्फ फॉर्मूले को 4.18 से डिवाइड करना है, ठीक है। तो इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम पे। क्या बोल रहा है? A potential difference of, problem number 8, a potential difference of 100 volt is applied across the resistor. Potential difference दिया है आपको 100 वोल्ट का, applied across the resistor 50 ohm, resistance है 50 ओहम का, ओके। Uh, 6 मिनट एंड 58 सेकंड, टाइम कितना है? 6 मिनट प्लस 58 सेकंड, ओके। पहले मिनट को सेकंड में करेंगे, 60 इंटू 6 प्लस 58, साई साई 36, 360 प्लस 58, तो 8, अ, 5 6 और 5 11 को एक अच्छा एक 418 सेकंड। टाइम कितना आएगा? 418 second, okay, 418, a, second. Find the heat produce in joule and calorie, okay, joule और कैलोरी में हीट पता करनी है। तो एच का फॉर्मूला क्या होता है? एच का फॉर्मूला होता है, अ, V square by R into T, बराबर V square by R into T. ये किसमें होता है? जूल में। We square, we मतलब we square मतलब 100 इंटू 100 इंटू टी, टी कितना है? Four one, four one eight second divided by R, R कितना है? 50, तो 50 से 52 जा 100, तो क्या हो जाएगा ये, अ, आठ दोनी, अ, सोलह सात चला एक बे दो एक तीन, चार दोनी आठ और ये दो जीरो, तो 83600 जूल। हीट कितनी आएगी? 83600 जूल। अब इसको कैलोरी में पता करना है तो इसको क्या करना पड़ेगा? अ, 4.18 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो क्या हो जाएगा ये 4.18 से डिवाइड करोगे तो 83600 डिवाइडेड बाय 4.18 कैलोरी हो जाएगा ये, ओके, कैलोरी। तो इसको 0.00 लिख सकते हैं, तो ये 1 2, ये 1 2, तो क्या होगा 836, 1 2 3 4 0, 1 2 3 4 0। इसको डिवाइड करो 418 से, कितने से? 418 से, एक ये 2 से कट जाएगा तो 2 के आगे 1 2 3 4 0, तो 20,000 कैलोरी आंसर आएगा इसका। तो कैलोरी में हीट कितनी आएगी? 20,000 कैलोरी, लिख लो, कैलोरी में हीट कितनी आएगी? 20,000 कैलोरी। हो गया। चलो लास्ट प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, प्रॉब्लम नंबर 9, ठीक है। चलो ये लास्ट प्रॉब्लम है heating effect of electric current, बाद में आप देख लेना सारी चीजें। अ, प्रॉब्लम नंबर 9 क्या कह रहा है? A potential difference of 250 volt is applied across the resistance. V कितना है? 250 volt, okay. Applied across the resistance of 1000 ohm, 1000 ohm का रेजिस्टेंस है, okay. Uh, find the, uh, okay, in an iron electric iron, find the current I, current पता करना है आपको, and the heat H Produce in twelve second, time बारह सेकंड है, चलो कोई प्रॉब्लम नहीं। पहले हम ओम्स लॉ से करंट पता करेंगे। V is equal to I R, तो I कितना आ जाएगा, V divided by R, तो V कितना है, V है 250 और R कितना है 100, तो सिंपली ये एक दो, तो ये एक दो, तो करंट कितना आएगा 2.5 एम्पियर। करंट कितना है टू, टू पॉइंट फाइव एम्पियर। दो सौ पचास भाग हजार है बच्चों, I am really sorry, आराम से देख लो बच्चों, ये थाउजेंड ओहम है, तो ये थाउजेंड मतलब तीन जीरो, तीन जीरो में तो फिर से इधर सरक जाएगा ये, तो ये आ जाएगा zero point two five ampere. Okay, ये हजार ओहम है, ठीक है। अब इसके बाद क्या पता करना है आपको, heat, heat produce in joule, okay, H, H is equal to simply क्या आएगा, V I T, V I T, V क्या है 250, आई कितना है, आई है 0.25 और टाइम कितना है, टाइम है 12, ठीक है। अगर इसको इससे यहाँ पे कर लिया तो ये हो जाएगा 25 into two point five into twelve, पच्चीस का स्क्वायर क्या होता है 625, एक के बाद पॉइंट, बासठ पॉइंट पांच गुणिले बारह, बारह पंचे साठ के जीरो अच्छा है छह, बारह दूनी चौबीस और छह तीस का जीरो अच्छा है तीन, बारह से कम बहत्तर और तीन पचहत्तर, एक के बाद पॉइंट, तो ये आ जाएगा एच 750 जूल। हीट कितनी आएगी 750 जूल, करेक्ट। हीट कितनी आएगी 750 जूल। अब क्या बोल रहा है, keeping other condition the same, if the length of wire of iron is reduced to half the.